शुरू करें अपना धुआंधार शानदार सेशन आज का। फटाफट से क्विक टेक चेक कर लो, ऑडियो वीडियो सब कुछ क्लियर है, सब चंगा सी, वी कैन बिगिन। एक बार फटाफट से चेक कर लो, आज शानदार धुआंधार सेशन लेके आए आप सभी के लिए। ऑडियो वीडियो पे यस और नो लिख दो फटाफट से। आज बेहतरीन तरीके से सुबह मैंने चेक किया बट हरियाणा के लिए नहीं मैं, चलो ओके ओके, चलो सारा ऑडियो वीडियो क्लियर है सबको, फटाफट से बता दो यस और नो। एक बहुत ही शानदार धुआंधार क्लास आपके लिए लेके आए हैं, Indian contract act section 1 to 75, the entire general principles of contract act in one class. कमाल के अंडरस्टैंडिंग, केस लॉ, सब कुछ 1 से 75 तक आज की क्लास में याद करके जाना है, ठीक है। सब लोग, सब लोग वीडियो को लाइक कर देंगे, शेयर कर देंगे अपने दोस्तों के साथ। शुरू करने जा रहे हैं, 2 घंटे का सेशन हो सकता है बिकॉज रिक्वायरमेंट है, अच्छे से पढ़ाना है, केस लॉज और सब कुछ, तो 2 घंटे का क्लास हो सकता है। बट आप सभी से ये निवेदन है, बहुत ही मेहनत करके ये सेशंस आपके लिए लाए जाते हैं, तो आप कोशिश करिएगा इसको पूरा सुनिएगा। डेफिनेटली आपने कहीं से कुछ भी कॉन्ट्रैक्ट एक्ट कहीं से भी पढ़ा होगा, आपको जरूर कुछ ना कुछ या बहुत कुछ नया सीखने को मिलेगा, ठीक है। चलिए जी शुरू करते हैं आगे जी सारे। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। चलिए बेहतरीन, चलिए शानदार जबरदस्त जिंदाबाद। शुरू करते हैं आज का session, the entire Indian contract act section 1 to 75। समय की हमारे पास कमी है क्योंकि 1.5 से 2 घंटे में हमको पूरा खत्म करना है। इधर उधर की बात ना करते हुए सीधे शुरू करते हैं। आपकी सुविधा के लिए कुछ चीजें मैं लिख के लाया हूं ताकि मुझे लिखने में यहां पे टाइम वेस्ट ना हो, तो that is the broad agenda. चलिए शुरू करते हैं। Indian Contract Act 1872, इसके बारे में हमको पढ़ना है। अगर आप देखते हो तो सेक्शन 1 से 75 Indian Contract Act जो है वो general principles of Indian contract act की बात करते हैं। उसके बाद जो स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट्स हैं वो हमें दिए हुए हैं, ठीक है। तो वो अपने को सबको पता है, बेसिक चीजें हैं Indian Contract Act के बारे में। सबसे पहले समझना है कि Indian Contract Act करता क्या है। ये एक सवाल आपसे इंटरव्यू में भी पूछा जाता है और आपको एक जनरल अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। जैसे हमारे पीनल लॉज हैं, आईपीसी है, तो वो क्या करता है? वो डिफाइन करता है कि कोई भी एक्ट ऑफेंस कब होगा और अगर ऑफेंस है तो वो कितनी हद तक पनिशेबल होगा। ये काम हमारा आईपीसी करता है। सीआरपीसी क्या करता है? सीआरपीसी बताता है कि आईपीसी या किसी लोकल या म्युनिसिपल लॉ में कोई भी व्यक्ति ने कोई ऑफेंस किया है तो उस ऑफेंस को करने के बाद आपको जो सजा मिलेगी उसका तरीका क्या होगा, अगर सजा मिलनी चाहिए या अक्विटल होगा, जो भी होगा उसका प्रोसीजर जो है वो ले डाउन करता है सीआरपीसी। इंडियन एविडेंस एक्ट आपको बताता है कि आपके जो सब्सटैंटिव लॉ में ऑफेंस हैं उनको प्रूव करने का माध्यम क्या है, व्हाट इज द प्रोसेस और what are the equipments, what are the instruments that you can use in order to prove a case. तो इसी तरीके से अगर मैं आपसे पूछूं कि Indian Contract Act क्या करता है, तो आप कहोगे कि it determines the circumstances in which a promise shall be legally binding on the person making it. एक ऐसी परिस्थिति के बारे में, एक ऐसी, ऐसी संभावनाओं के बारे में बात करता है, ऐसे सर्कमस्टेंसेस के बारे में बात करता है जहां पे एक प्रॉमिस पार्टीज के बीच में लीगली बाइंडिंग होगा। अगर आप Indian Contract Act की स्कीम को समझना चाहते हैं कि Indian Contract Act करता क्या है, तो अगर आप देखो, अगर आप शुरुआत के प्रोविजंस देखो तो अभी मैं आपको यहां पे डायग्राम वायग्राम के थ्रू सब कुछ समझाऊंगा, पूरा अच्छे से आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। तो अगर आप देखोगे तो सेक्शन 1 से लेकर 36 तक के जो जनरल प्रिंसिपल्स हैं वो कॉन्ट्रैक्ट की फॉर्मेशन की बात करते हैं। अगर आप शांति से समझो तो सेक्शन 1 से लेकर 36 तक के जो प्रोविजंस हैं, अब वेरी गुड इवनिंग सभी को, मैं बस इतना निवेदन करना चाहता हूं, आप सभी अगर मेरा इस लेक्चर को देखने आए हो, बहुत ही मेहनत से इस लेक्चर को लेकर आया जाता है और बहुत ही शिद्दत से मैं आज पढ़ाने वाला हूं, तो आपसे बस निवेदन है कि बीच से मत जाइएगा, 2 घंटे निकालिएगा अपने जीवन के, और मैं आपको गारंटी देता हूं दैट आप बहुत कुछ सीख के जाने वाले हो, ठीक है। क्योंकि जब एक एजुकेटर को रिस्पॉन्स स्टूडेंट से के थ्रू नहीं मिलता है तो कहीं ना कहीं उसका मोटिवेशन भी थोड़ा सा डाउन होता है, ठीक है। अगर अच्छा लगता है, नहीं अच्छा लगता है तब तुम स्वतंत्र हो जाने के लिए, लेकिन अगर अच्छा लग रहा है तो नहीं जाना है, ठीक है। चलिए सो शुरू करते हैं आगे। तो what I am trying to tell you कि अगर आप Indian Contract Act की पूरी स्कीम देखते हैं तो Indian Contract Act कर क्या रहा है, अगर इसको आप समझें तो सेक्शन 1 से लेकर 36 तक वो बता रहा है कि एक कॉन्ट्रैक्ट का फॉर्मेशन कैसे होता है, कौन सा एक वॉइड अग्रीमेंट होगा, कौन सा एक वैलिड कॉन्ट्रैक्ट होगा, प्रपोजल क्या होगा, एक्सेप्टेंस क्या होगा, प्रॉमिस बनेगा, कंसिडरेशन होगा, अग्रीमेंट बनेगा, सेक्शन 10 की रिक्वायरमेंट्स फुलफिल होंगी, तब आपके कॉन्ट्रैक्ट का फॉर्मेशन होगा। कौन से कॉन्ट्रैक्ट एक वैलिड कॉन्ट्रैक्ट्स होंगे, इसकी पूरी कहानी सेक्शन नंबर 36 तक दी हुई है। तो अगर आपसे पूछे कोई कि कॉन्ट्रैक्ट एक्ट कैसे बटा हुआ है, तो सेक्शन 1 से 36 तक वो बताता है कि कॉन्ट्रैक्ट फॉर्मेशन कैसे होता है। सेक्शन 37 से डिस्चार्ज ऑफ कॉन्ट्रैक्ट शुरू होता है, मतलब वहां पे ये बताते हैं कि अगर आपने, अगर आपने कोई भी लीगली वैलिड कॉन्ट्रैक्ट में एंटर किया है तो आपको उस कॉन्ट्रैक्ट की परफॉर्मेंस करना जरूरी है। अगर आप उसको परफॉर्म नहीं करते हो तो आप ब्रीच कॉन्स्टिट्यूट करोगे, अगर अदरवाइज एक्सक्यूज्ड बाय लॉ नहीं है तो ब्रीच कॉन्स्टिट्यूट होगी, और फिर उसके लिए हमने 73 74 में डैमेजेस की बात करी। तो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट बताता है कि एक संविदा की रचना कैसे होती है, और अगर एक संविदा की रचना विधि के अनुरूप हुई है, इन that case आपके ऊपर लीगली बाइंडिंग है कि आप अपने कॉन्ट्रैक्चुअल ऑब्लिगेशंस को फुलफिल करेंगे, और अगर आपने कॉन्ट्रैक्चुअल ऑब्लिगेशंस को फुलफिल नहीं किया तो वो ब्रीच कहलाएगी और उसके लिए करस्पॉन्डिंग डैमेजेस आपको कोर्ट के द्वारा दिए जा सकते हैं, वो लिक्विडेटेड हो सकते हैं, अनलिक्विडेटेड हो सकते हैं, उसके बारे में बात करेंगे। सो ये स्कीम है Indian Contract Act की, और Indian Contract Act ये काम कर रहा है। तो before studying the law, before going to the provisions, ये बात आपको जानना जरूरी था।
It consist of limiting principles. अगर आपसे और कहा जाए कि सर Indian Contract Act क्या कर रहा है, तो it consists of limiting principles within which parties may create rights and duties which the law will enforce. Contract Act बताता है आप दो लोगों को अगर कॉन्ट्रैक्ट में एंटर होना है तो आपको किन बातों का ध्यान रखना है। आप माइनर के साथ नहीं हो सकते, बिना कंसिडरेशन के नहीं हो सकते, मैरिज के रिस्ट्रेंट में कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकते, ट्रेड के रिस्ट्रेंट में कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकते। ये सारी बातें Indian Contract Act आपको समझाता है। तो Indian Contract Act वो लिमिटिंग प्रिंसिपल्स देता है जिनको ध्यान में रख के कोई भी दो व्यक्ति आपस में कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं। That is what the Indian Contract Act is doing. तो भैया कॉन्ट्रैक्ट एक्ट तो पढ़ने लगोगे, टू एम एस प्रपोजल, एक्सेप्टेंस, ये सब दिया हुआ है, लेकिन एक बार समझो कि लॉ कर क्या रहा है ताकि तुम्हारे मेंस के आंसर्स बेहतर हो सके, तुम्हारे इंटरव्यू में जवाब बेहतर हो सके और जहां पे भी जज बनने के बाद भी इंटरप्रिटेशन का काम आएगा वो बेहतर हो सके। तो that is the scope और the idea of the Indian Contract Act. चलिए ये बात समझ में आती है। बेसिक कुछ, आ, चीजें जो आपको शायद पता भी होंगी, बहुत ज्यादा उसमें करने की जरूरत नहीं है। अगर आप देखो तो Indian Contract Act में सेक्शन 1 से 75 तक जनरल प्रोविजंस है, 76 से 123 बात करोगे वो रिपील हो गया है जो सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट में बन गया है 1930 के। उसके बाद 124 से 238 तक आपके स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट्स है, यानी कि indemnity, guarantee, bailment, pledge, agency और ये सब, और 238 से लेकर, अ, 266 भी रिपील हो चुका है। ये बेसिक स्कीम है Indian Contract Act की जो आप बचपन से पढ़ते आ रहे हो, इसमें कोई बहुत दिक्कत नहीं। Now this is the most important thing of our entire class. ये चार्ट जिसको समझ में आ गया उसको पूरा कॉन्ट्रैक्ट एक्ट समझ में आ गया। अगर आपको ये चार्ट समझ में आ गया तो the entire Contract Act is a child's play for you. ये एक ऐसा चार्ट है जो आपके फॉर्मेशन ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट को बताता है कि कोई कॉन्ट्रैक्ट फॉर्म कैसे होता है। ठीक है, अब इसको देखते हैं क्या कहता है ये। थोड़ा सा मैं तेजी से इसलिए पढ़ा रहा हूं क्योंकि मैं बहुत सारी चीजें बताना चाहता हूं आपको, और मैं उम्मीद करता हूं कि थोड़ा बहुत शायद आपने कॉन्ट्रैक्ट कहीं ना कहीं कभी ना कभी पढ़ा होगा। अगर आपने बिल्कुल नहीं पढ़ा है तो भी आपको 60% चीजें समझ में आएंगी, लेकिन अगर आपने एक भी बार कॉन्ट्रैक्ट एक्ट पढ़ा है तो आपको 100% ये क्लास समझ में आएगी। लेकिन थोड़ी सी स्पीड अप करनी पड़ेगी क्योंकि हमको सारे सेक्शंस पढ़ाने हैं 75 तक, तो इस वजह से थोड़ा सा उस पर एक्सक्यूज करना कि सर थोड़ा जल्दी पढ़ा रहे हैं। आप इसको बाद में रिवाइज कर सकते हो, आपको बेहतर समझ में आएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं। मैं कहता हूं जब हम फॉर्मेशन ऑफ अ कॉन्ट्रैक्ट की बात करते हैं, विधिक रूप से एक संविदा की रचना कैसे होती है, how can a contract be formed, अगर ये हमारा क्वेश्चन होता है तो हम देखते हैं कि सबसे पहला इंग्रेडिएंट या सबसे पहला एसेंशियल जो किसी कॉन्ट्रैक्ट के फॉर्मेशन में होता है वो होता है प्रपोजल। अब ये प्रपोजल जो है यही आपका इंग्लिश लॉ में ऑफर के नाम से जाना जाता है। ठीक है, इंग्लिश लॉ में इसको ऑफर बोलते हैं। आप अक्सर पढ़ते होंगे, देखो हम, हमारा जो इंडियन कॉन्ट्रैक्ट है वो एक्ट है वो इंग्लिश लॉ से मेजरली लिया गया, तो बहुत सारे टर्म्स ऐसे हैं जो इंग्लिश लॉ में वहां के कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में यूज होते थे उनको चेंज करके या उनके सिनोनिम्स जो है वो Indian Contract Act में यूज किए गए हैं। तो जनरली होता है कि जब आप बुक्स पढ़ते हो या लिखते हो आंसर्स तो आप इंटरचेंजेबली चीजों को यूज करते हो। तो मैं आपको यहां समझाना चाहता हूं, जैसे प्रपोजल है तो प्रपोजल Indian Contract Act का वर्ड है और इंग्लिश लॉ में इसको ऑफर बोलते हैं। इसी तरीके से एक वर्ड है फ्रस्ट्रेशन, जिसको हम इंडियन लॉ में इंपॉसिबिलिटी बोलते हैं। हालांकि इंपॉसिबिलिटी और फ्रस्ट्रेशन में थोड़ा सा फर्क है, लेकिन कंसेप्ट मोर और लेस सिमिलर है। इसी तरीके से इंडियन लॉ में कोर्शन आता है, इंग्लिश लॉ में ड्यूरेस आता है। हालांकि वहां पे भी दोनों में दो तीन डिफरेंसेस हैं, लेकिन सिमिलर हैं सर, अ, कंसेप्ट्स। तो बहुत सारी जगहों पे आपको ऐसी चीजें मिलेंगी जो इंग्लिश लॉ से ली गई हैं, लेकिन उसको इंडियन लॉ में अलग नाम से बोला जाता है। तो जब हम प्रपोजल की बात करते हैं जिसको इंग्लिश लॉ में ऑफर बोलते हैं, ठीक है, ठीक है, तो उसको that is the first essential of a contract. अब इस बात को बहुत ध्यान से समझना। Now this is the most important, और within, within a matter of 10 minutes we are moving to the main thing of the Indian contract. Proposal when accepted, ध्यान से सुनना, और यही लाइन अगर याद हो गई तो पूरा कॉन्ट्रैक्ट एक्ट इसी चार्ट से मैं खत्म कर सकता हूं, इसी चार वर्ड से। Proposal when accepted becomes a promise. A proposal when accepted becomes a promise. Promise plus consideration, promise plus consideration becomes an agreement. Proposal when accepted becomes a promise. Promise में कंसिडरेशन अगर ऐड कर दिया तो it becomes an agreement. Agreement में सेक्शन 10 की रिक्वायरमेंट्स को अगर ऐड कर दिया गया तो it becomes a contract. जो कॉन्ट्रैक्ट की फॉर्मेशन है Indian Contract Act में वो इसी तरीके से होती है। आपके बेयर एक्ट में डेफिनेशन सारी ऊपर नीचे करके मिक्स मैच करके लिखी हुई है, जिसकी वजह से आपको दिक्कतें आती हैं। लेकिन अगर आपने कॉन्ट्रैक्ट की फॉर्मेशन इस तरीके से समझ ली, सारी चीजें वही हैं, लेकिन बस तरीका है, सही तरीका, सही पैटर्न किस तरीके से पढ़ना है। तो सबसे पहली इकाई एक कॉन्ट्रैक्ट की होती है, कोई व्यक्ति प्रपोजल देता है। मैं आपको प्रपोजल देता हूं कि मैं तुम्हें जुडिशरी के लिए पढ़ाना चाहता हूं, यह मेरा प्रपोजल है। आप इस प्रपोजल को एक्सेप्ट करते हो कि हां सर मैं आपसे जुडिशरी की तैयारी के लिए पढ़ूंगा, एक्सेप्टेंस हो गई, हम दोनों का प्रॉमिस बन गया कि मैं आपको पढ़ाऊंगा, आप मुझसे पढ़ोगे, उसमें जरूरत पड़ी कंसिडरेशन की। मेरा मेरे साइड से कंसिडरेशन क्या है कि मैं आपको जुडिशरी के लिए पढ़ा रहा हूं, आपकी साइड से कंसिडरेशन क्या है कि आप मुझे एक्स वाई जी फीस दे रहे हो। तो क्विड प्रो क्यो, मैं अगर अपना कॉन्ट्रैक्चुअल ऑब्लिगेशन पूरा कर रहा हूं आपको पढ़ाने का, तो आप मुझे क्या दे रहे हो, बदले में फीस दे रहे हो।
तो मैं आपको पढ़ा रहा हूं, ये कंसिडरेशन आपको मिल रहा है, मुझे फीस मिल रही है, क्विड प्रो क्यो, दोनों साइड से कंसिडरेशन फ्लो हो रहा है। तो जब हमने प्रपोजल दिया कि मैं आपको पढ़ाऊंगा, आपने उसको एक्सेप्ट किया, हमारा जो प्रपोजल एक्सेप्टेड हुआ, उस फिनोमिना को, उस कंसेप्ट को हम प्रॉमिस बोलते हैं। प्रॉमिस में कंसिडरेशन का तड़का लगा दिया कि भाई Devashish Sir पढ़ाएंगे, एक साल तक पढ़ाएंगे, बदले में पचास हजार रुपए फीस लेंगे, तो ये कंसिडरेशन हो गया। अब हमारे बीच का जो अरेंजमेंट है उसको हम एक अग्रीमेंट बोलेंगे, उसको हम एक अग्रीमेंट बोलेंगे। अब इस अग्रीमेंट में सेक्शन टेन की रिक्वायरमेंट है। सेक्शन टेन क्या बोलता है? ऐसा तो नहीं आप माइनर हो, मान लो आप माइनर हो, अब मैंने आपसे कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, प्रपोजल था, एक्सेप्टेंस थी, प्रॉमिस था, कंसिडरेशन था, अग्रीमेंट बन गया, बट सेक्शन टेन की रिक्वायरमेंट नहीं हुई, तो वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं बन पाया। That will be a void agreement. क्या होगा? Void agreement. क्यों? क्योंकि वो अग्रीमेंट बड़ा हो गया, कभी भी कॉन्ट्रैक्ट नहीं बन पाया। What I am, what I am trying to tell you here is कि सेक्शन टेन की रिक्वायरमेंट्स क्या है। मान लीजिए मैंने आपके सर पे बंदूक रख के क्वेश्चन करके आ, बोला कि चलो फीस जमा करो, मैं तुम्हें पढ़ाऊंगा। अब प्रपोजल है, एक्सेप्टेंस है, प्रॉमिस है, कंसिडरेशन है, अग्रीमेंट बन गया, लेकिन सेक्शन टेन में क्वेश्चन लिया हुआ है फ्री कंसेंट का पार्ट, और अगर वो फ्री कंसेंट नहीं है तो आपका कॉन्ट्रैक्ट फॉर्म नहीं होगा, अगर हुआ भी है तो वॉइडेबल होगा at the option of the party. ठीक है, what I am trying to tell you बेटा here is कि किसी भी कॉन्ट्रैक्ट की फॉर्मेशन के ये चार एसेंशियल्स हैं, पांच जितने भी हैं। Proposal when accepted becomes a promise, promise plus consideration becomes an agreement, agreement plus section ten becomes a contract. अब इन्हीं सारे वर्ड्स के अंदर आपका पूरा कॉन्ट्रैक्ट एक्ट घूमता है। इन्हीं सारे वर्ड्स को समझाने में टू डी में तुम्हारा ये दिया हुआ है, ट्वेंटी थ्री में दिया हुआ है agreement without consideration is void, agreement कौन कौन से वॉइड होंगे छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस तीस, वो सारे दिए हुए हैं। सेक्शन टेन में जो कुछ भी दिया हुआ है उसी को आगे एक्सप्लेन किया गया है। तो मेरा कहने का मतलब है ये चार पांच जो वर्ड्स हैं, ये जो ये जो आपका चार्ट है, यही Indian Contract Act का बेसिक है और यही Indian Contract Act की पूरी फॉर्मेशन करता है। अब आगे बढ़ते हैं, तो पहला टर्म अपन समझते हैं। आज का हमारा पहला टर्म है प्रपोजल। तो the first thing and the foremost thing is proposal. मैंने आपको समझाया प्रपोजल क्या है, इंग्लिश लॉ में ऑफर है, starting point of the contract है, ये बात आपको समझ में आ गई। किसी भी प्रपोजल को इफेक्ट में आने के लिए दो लोग जरूरी होते हैं। टू ए में इसकी डेफिनेशन दी हुई है, अगर आप पढ़ना चाहो तो एक एक बार आप पढ़ सकते हो। आपके पास आशा करता हूं, उम्मीद करता हूं बेयर एक्ट तो होगा ही। टू ए में लिखा हुआ है व्हेन वन पर्सन सिग्निफाइज, यहां पे सिग्निफाइज देखो इसमें इंपॉर्टेंट है, यहां पे लिखा हुआ है व्हेन वन पर्सन सिग्निफाइज। तो सबसे पहले अगर इसमें वन पर्सन लिखा हुआ है तो that person has to be certain. अगर वहां पे any person, when any person signifies लिखा होता तो उसका मतलब होता कि जो व्यक्ति प्रपोजल दे रहा है वो अनसर्टेन हो सकता है। लेकिन यहाँ पे लिखा हुआ है व्हेन वन पर्सन सिग्निफाइज, तो वन पर्सन का मतलब होता है कि that person has to be certain. When one person signifies, signifies का मतलब होता है कम्युनिकेट। यहाँ पे मैंने लिखा है सिग्निफाई का मतलब होता है कम्युनिकेट, सिग्निफाई का मतलब होता है कम्युनिकेट। मैंने मन में प्रपोजल दिया कि मैं तुम्हें जुडिशरी के लिए पढ़ाना चाहता हूं, मैं मन में ही बैठा रहा, तो कोई मतलब ही नहीं रह गया उस प्रपोजल का। प्रपोजल इफेक्ट में तभी आएगा जब मैंने आपको कम्युनिकेट किया है। When one person signifies to another, अब अनदर में स्पेसिफिक पर्सन नहीं लिखा है तो वर्ल्ड एट लार्ज को भी हो सकता है, जहाँ से आपका जनरल प्रपोजल का कंसेप्ट आता है, बट उसको अभी आगे, आगे पढ़ेंगे। His willingness to do और to abstain from doing anything with a view of obtaining the assent of that other person to such act और abstinence, he is said to make a proposal. तो प्रपोजल के लिए मुख्य मुख्य बातें जो आपको समझनी है, starting point of the contract हो गया, दो लोगों के बीच में आ, क्या नाम है, होता है प्रपोजल, दो लोगों से कम के बीच में नहीं हो सकता, ये बात समझ में आ गई। सिग्निफाई का मतलब होता है कम्युनिकेट। फिर लिखा है विलिंगनेस। विलिंगनेस एक इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है प्रपोजल का। जब भी मैं आपको कोई प्रपोजल देता हूँ तो मेरी इंटेंट होनी चाहिए कि मैं एक लीगली बाइंडिंग कॉन्ट्रैक्ट में एंटर होना चाहता हूँ। इसीलिए जब आप पढ़ते हो कि एक एग्जाम्पल आप पढ़ते होगे कि मान लो आपसे मम्मी ने बोला कि बेटा टेंथ में तुम अगर फर्स्ट रैंक लाओगे तो मैं तुम्हें बाइक दूँगी, ठीक है, और आप फटाफट से जाके फर्स्ट रैंक ले आए, फटाफट से जाके मतलब मेहनत करके, उसके बाद मम्मी ने कहा शाबाश मेरा बच्चा बहुत अच्छा, अब जब वो ट्वेल्थ में लाएगा तब इसको बाइक दिलाएँगे। आप कहोगे सर मैं जा रहा हूँ कोर्ट, मम्मी ने मेरे साथ कॉन्ट्रैक्ट किया था कि जो है अगर तुम फर्स्ट रैंक लाओगे तो तुम्हें बाइक मिलेगी, अब ये दे नहीं रही है, मैं कोर्ट में जाऊँगा, कोर्ट में बोलूँगा मेरा राइट है, कॉन्ट्रैक्ट था हमारे बीच में, प्रपोजल था, एक्सेप्टेंस था, कंसिडरेशन था, सब कुछ था, तो नहीं होगा। क्यों? क्योंकि intent to create legal obligations नहीं था। बाल्फर वर्सेस बाल्फर का केस आता है फैमिली अरेंजमेंट्स में। मेरा कहने का मतलब है कि लॉ समझाना चाहता है यहाँ पे कि आपकी विलिंगनेस होनी चाहिए कि सामने वाला कुछ करेगा या नहीं करेगा, और आपने ये जो प्रपोजल दिया है that has to be to obtain the assent. यहाँ पे एक और वर्ड आता है टू ऑब्टेन द असेंट। इसका यह मतलब होता है कि जब आपने किसी को प्रपोजल दिया तो आप चाहते हैं कि वो व्यक्ति आपका प्रपोजल माने, आप एक जनरल इंक्वायरी नहीं कर रहे हो। यहीं से कंसेप्ट आता है इनविटेशन टू ऑफर का, कि अगर आप किसी से पूछते हो कि भाई तुमने ये सामान कितने का दिया, तो इसका ये मतलब नहीं कि आप उसको प्रपोजल कर रहे हो कि मुझे दे दो, या किसी की दुकान से आप सामान उठाते हो तो इनविटेशन, इनविटेशन टू ऑफर आगे दिया हुआ है। मेयर सप्लाई ऑफ इंफॉर्मेशन भी आता है, और ये भी आता है कि आपकी, आपने जो भी प्रपोजल दिया है आपका इंटेंट होना चाहिए कि आप उस प्रपोजल से बाउंड होना चाहते हो, with the knowledge of the other person, सामने वाले व्यक्ति की नॉलेज में जाना चाहिए। इसमें एक केस आता है लालमन शुक्ला वर्सेस गौरी दत्त का, जिसमें लॉ ये समझाता है। आवाज कम आ रही है क्या? प्लीज एक बार मुझे येस और नो बता देना। आवाज किसी को कम आ रही है, सबको ही कम आ रही है, या किसी एक दो लोगों को कम आ रही है? थोड़ा सा मैं और तेज बोलने की कोशिश करूँगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब नेक्स्ट पॉइंट आता है that within the knowledge of the other person. Law यहाँ पे कहता है, एक वर्ड यूज्ड है कि ऑब्टेन द एसेंट, ये एक्सेप्टेंस में आएगा देयर टू, बट लॉ यहाँ पे सिंपल ये कहना चाहता है, आ रही है सर, ठीक है, ठीक है, ठीक है, thank you, thank you, thank you. Law कहना चाहता है कि जब हम प्रपोजल की बात करते हैं तो ये तो समझ में आ गया, प्रपोजल पहली चीज है, प्रपोजल कम्युनिकेट होनी चाहिए, प्रपोजल में इंटेंट होनी चाहिए, विलिंगनेस होनी चाहिए कि आप कुछ करें या ना करें, ये सारी चीजें महत्वपूर्ण हैं। बट और ज्यादा महत्वपूर्ण चीजें क्या हैं प्रपोजल के कंटेक्स्ट में कि proposal should be within the knowledge of the person. जिस भी व्यक्ति के द्वारा प्रपोजल का एक्सेप्टेंस किया जाना है उस व्यक्ति की जानकारी में प्रपोजल होना चाहिए। इसमें लैंडमार्क केस आता है लालमन शुक्ला वर्सेस गौरी दत्त का। इसमें सिंपल सा केस होता है कि उसका नेफ्यू, एक, एक बंदा होता है, उसका एक नेफ्यू होता है, वो खो जाता है। वो अपने सर्वेंट को भेजता है कि भाई उसको ढूंढो जाके। जब वो ढूँढने निकल जाते हैं तभी वो पीछे से कुछ बिल्स निकालता है, या कह सकते हो कि एक रिवॉर्ड निकालता है कि भाई जो भी मेरे बच्चे को, मेरे नेफ्यू को लेके आएगा उसको मैं दस हजार रुपए दूँगा। ये जो प्रपोजल है, ये जो प्रपोजल है ये उसके सर्वेंट्स की नॉलेज में नहीं होता है, और वो सर्वेंट्स उसके बच्चे को लेके आ जाते हैं, नेफ्यू को लेके आ जाते हैं। अब वो कहते हैं कि सर हमारा कॉन्ट्रैक्ट बन गया है और अब हमें दस हजार रुपए चाहिए। तो लॉ यहाँ पे इस केस में ये बात समझाता है आपको कि बेटा जब प्रपोजल दिया जा रहा है तो प्रपोजल सिग्निफाई होना चाहिए, प्रपोजल कम्युनिकेट होना चाहिए, वो अपन ने पढ़ लिया था। लेकिन जिस व्यक्ति के द्वारा प्रपोजल एक्सेप्ट किया जा रहा है उसकी नॉलेज में तो प्रपोजल होना चाहिए कि ऐसा प्रपोजल एग्जिस्ट कर रहा है। अगर उस व्यक्ति की नॉलेज में ही प्रपोजल नहीं है तो वो उस प्रपोजल को एक्सेप्ट नहीं कर सकता और कॉन्ट्रैक्ट की रचना नहीं हो सकती। यह बात लालमन शुक्ला वर्सेस गौरी दत्त ने समझाई थी। उसके बाद एक और कंसेप्ट आता है जिसको हम बोलते हैं mere supply of information is not proposal. सवाल यह पूछा गया कि जब आप किसी व्यक्ति से कोई इंफॉर्मेशन डिमांड करते हो तो क्या supply of information amounts to a proposal. ये हार्वी वर्सेस फेसी था जिसको हम बम्पर हॉल पेन केस कहते हैं, जो भी उसमें फार्म लैंड थी वगैरह, उसमें उन्होंने कहा are you willing to sell your land, quote the lowest price. तो उन्होंने कहा the lowest price for the land is ten lakh rupees, X Y Z जो भी प्राइस था। What I am trying to say कि प्रपोजल क्लियर कट होना चाहिए जिसमें आपकी विलिंगनेस पता होनी चाहिए कि आप करना चाहते हो या नहीं करना चाहते हो, विद अ आइडिया कि आप लीगल ऑब्लिगेशंस में एंटर होना चाहते हो। अगर आपकी तरफ से सिर्फ सप्लाई ऑफ इंफॉर्मेशन है तो उसको हम प्रपोजल डीम नहीं करेंगे और सामने वाला व्यक्ति भले ही उस प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लेता है, एक वैलिड कॉन्ट्रैक्ट की रचना नहीं होगी। आगे बढ़ते हैं, merely a declaration of willingness to enter the negotiation. इसके बाद कंसेप्ट आता है इनविटेशन टू ऑफर का, क्योंकि जब हमने ऑफर पढ़ा तो मैं आपको समझाना चाहता हूं कि जब भी आप, जब भी आप कॉन्ट्रैक्ट एक्ट पढ़ते हो तो मान लीजिए आपने प्रपोजल पढ़ा, तो आप प्रपोजल में आपने करना क्या है कि आपने ये सारे सातों पॉइंट्स जो मैंने यहाँ पे लिखे हैं ये आपको अपने आंसर में भी मेंशन करने हैं और आपको ये एज इट इज याद रखने हैं। आपके पास क्वेश्चन आएगा व्हाट इज प्रपोजल, आप सिर्फ टू ए की डेफिनेशन लिख दोगे, आप सोचोगे आपको नंबर मिल जाएँगे, तो ऐसा नहीं है।
अगर आपसे प्रपोजल पूछा गया है तो आप बताओगे ये सब तो एसेंशियल्स ही है कि सिग्निफाई करेगा, कम्युनिकेट करेगा, विलिंगनेस टू डू और not to do, to obtain the assent, मतलब कैजुअल इंक्वायरी नहीं होनी चाहिए, within the knowledge of the person there to Lalman Shukla होना चाहिए, mere mere supply of information is not a proposal, mere a declaration of willingness to enter into negotiation ये भी नहीं होना चाहिए। ये सारी चीजें जब होती हैं तब आपका एक प्रपोजल बनता है। तो प्रपोजल के क्वेश्चन में इनविटेशन टू प्रपोजल के बारे में भले ही ना लिखें, लेकिन जब आप प्रपोजल के बारे में लिख रहे हैं तो इन सब पॉइंट्स को मेंशन करना जरूरी है। अब इसके बाद दूसरा कंसेप्ट आता है इनविटेशन टू ऑफर या इनविटेशन टू प्रपोजल हम इसको बोलते हैं। आप हमेशा पढ़ते होगे जैसे मेन्यू कार्ड है, कैटलॉग है, प्राइस लिस्ट है, ऑक्शन नोटिस है, ये सारी चीजें जो है वो इनविटेशन टू ऑफर आती है। अब इनविटेशन टू ऑफर का कंटेक्स्ट क्या होता है? अगर आप बिजनेस को समझते हैं तो आप ये समझोगे कि जब भी कोई व्यक्ति किसी भी चीज का बिजनेस कर रहा है तो उसके लिए ये बहुत जरूरी है कि वो दुनिया में, समाज में इस चीज को बताए और एडवर्टीज करे कि भाई हम इस चीज में डील करते हैं। तो इसका कहने का यह मतलब है कि जब भी आप किसी शॉप में जाते हो और किसी मॉल में जाते हो, किसी भी दुकान में जाते हो जहां सेल्फ सर्विस भी होती है, किसी भी बिग बाजार में कहीं पे भी जाते हो, तो वहां पे जो सामान रखा हुआ है डिस्प्ले में वो एक्चुअली एक इनविटेशन टू ऑफर है। उसका यह मतलब होता है कि जब भी आप किसी, किसी भी मॉल में जाते हो, कोई सामान अपनी बास्केट में रखते हो और उसके बाद कैश काउंटर पे पहुंचते हो, तो आप एग्जैक्टली कैश काउंटर में जाके आप ऑफर कर रहे हो कि भाई आपके पास ये जो सामान है ये मैं खरीदना चाहता हूं। तो प्रपोजल हमेशा आपकी साइड से होता है। लेकिन आप एक रेस्टोरेंट में गए, रेस्टोरेंट में मेन्यू कार्ड है, तो मेन्यू कार्ड सिर्फ आपको सप्लाई ऑफ इंफॉर्मेशन है कि सर हम इन इन चीजों में डील करते हैं। Now you are the person who will make an offer to the restaurant कि भाई मेरे को दाल मखनी चाहिए, रोटी चाहिए, पनीर बटर मसाला चाहिए। तो आपके द्वारा ऑफर किया जा रहा है, उसको एक्सेप्ट और ना एक्सेप्ट करने की उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। इसीलिए, क्योंकि मेरी बात समझो, ये एक बिजनेस कन्वीनियंस का मॉडल है। अगर हर एक व्यक्ति के ऊपर ये बाउंडेशन डाल दी गई कि अगर किसी का मेन्यू कार्ड है तो वो मेन्यू कार्ड एक प्रपोजल है, एक ऑफर है, अगर ये चीज हमने प्रिज्यूम कर ली तो अगर उसकी दुकान में कभी भी कुछ भी खत्म हो जाता है तो तुम कहोगे तुम्हारा प्रपोजल था, तुम दाल मखनी खिलाओगे, मैंने प्रपोजल एक्सेप्ट कर लिया, मैं प्राइस भी दे रहा हूं, कॉन्ट्रैक्ट बन गया, अब अगर तुमने मुझे दाल मखनी नहीं खिलाई तो मैं तुम्हें कोर्ट में सू करूंगा। तो वो कहेगा सर ऐसे थोड़ी हम धंधा कर पाएंगे, हमारे पास कौन सा माल है नहीं है, शॉर्टेज में है, सारी चीजों पे चलेगा ना। तो ये मर्केंटाइल लॉ का एक कंसेप्ट है जिसको आपको बस इतना समझना है कि जैसे ऑक्शन का नोटिस है या प्राइस लिस्ट है, कैटलॉग है, ये सारी चीजें जो है आपकी क्या कहलाती है, इनविटेशन टू ऑफर कहलाती है। इसमें एक टेंडर और ऑक्शन के बारे में बात किया गया है कि अगर कोई भी प्रॉपर्टी जैसे ऑक्शन हो रही है, ठीक है, या किसी भी चीज के टेंडर दिए जा रहे हैं, तो वो सारे इनविटेशन टू ऑफर होते हैं। लेकिन ठीक है, अगर कोई भी बिडर अगर ऐसा कोई ऑक्शन होता है जहां पे कोई भी बिडर बिड करता है तो उसको हम ऑफर मानते हैं। इसका मतलब मैं सिंपल समझाता हूं, मान लीजिए आईपीएल हो रहा है, आईपीएल में बिडिंग हो रही है, अब उसमें कोई प्लेयर आया कि ये प्लेयर है, मान लीजिए महेंद्र सिंह धोनी जी हैं, और कौन खरीदेगा, तो अब वहां पे जितने लोग बिड कर रहे हैं, एक करोड़, दस करोड़, पांच करोड़, वो सारे ऑफर दे रहे हैं और उसको एक्सेप्ट कौन कर रहा है, जो हैमर पे सोल्ड करके मारता है। तो ये एक छोटा सा डिफरेंस है, अगर कभी आए तो कर लेना, वरना भी आपको क्लैरिटी रहेगी। तो इन्विटेशन टू ऑफर ये हो गया। Pharmaceutical society of Great Britain versus Boot Cash chemist, ये भी ये एक इनविटेशन टू ऑफर का लैंडमार्क केस था। इसमें कुछ नहीं था। जैसे इंडिया में केमिस्ट की दुकानें होती हैं, मतलब हमारे शहर में तो वैसा मॉल टाइप का केमिस्ट का दुकान नहीं है, लेकिन लंदन में क्या होता है कि जैसा मॉल होता है, बिग बाजार होता है, वैसा बिग बाजार जैसा केमिस्ट का शॉप होता है। तो वहां पे आप जाओ, अपने नाम की दवाई जो भी आपको चाहिए वो ले लो और उसके बाद काउंटर पे जाके बिलिंग कर लो, ठीक है, ऐसा होता है सिस्टम। अब हुआ क्या इस केस में कि जो बंदा था उसने एक शेड्यूल एंड ड्रग्स, बेसिकली ऐसा होता है कि कुछ ऐसी दवाइयां होती हैं जो सिर्फ प्रिस्क्रिप्शन पे मिल सकती हैं। जैसे इंडिया में भी अगर आप देखो कि नींद की दवाई, डिप्रेशन की दवाई या ये सारी दवाइयां जो हैं वो सिर्फ प्रिस्क्रिप्शन पे मिल सकती हैं, लेकिन पैरासीटामोल आप जाओ और आपको ऐसे ही मिल जाएगी, पुदीना ऐसे ही मिल जाएगा, बिना प्रिस्क्रिप्शन के मिल जाएगा। तो कुछ ड्रग ऐसे होते हैं जो प्रिस्क्रिप्शन पे मिलते हैं, कुछ ड्रग ऐसे होते हैं जो नॉन प्रिस्क्रिप्शन पे मिलते हैं। अब ये बंदा अपना ट्रॉली लेके गया सुपरमार्केट में और उसने ऐसा कोई दवाई, ड्रग मतलब दवाई, दवाई ऐसी कोई रख ली अपने, आ, अपने उसमें कार्ट में जो कि प्रिस्क्रिप्शन पे ही दी जा सकती थी। अब जब प्रिस्क्रिप्शन पे ही दी जा सकती है और वो काउंटर पे पहुंचा तो उसने कहा आपने दवाई लगाई हुई है डिस्प्ले पे, आपकी तरफ से ऑफर है, मैंने ऑफर एक्सेप्ट कर लिया, मुझे खरीदना है, आपका जो प्राइस इस पे लिखा हुआ है वो प्राइस मैं दे रहा हूं, तो कॉन्ट्रैक्ट हो गया, आप मना ही नहीं कर सकते मुझे कि मैं नहीं ले सकता। तो कोर्ट ने समझाया कि जो डिस्प्ले में गुड्स लगे ये इनविटेशन टू ऑफर है, जो केमिस्ट है वैसे भी प्रिस्क्रिप्शन के बिना आप नहीं बेच सकते, वो एक अलग लॉजिक है, बट यहां पे जो कॉन्ट्रैक्ट का बात है वो ये है कि सर वो एक डिस्प्ले पे आइटम जो था वो मेयर इंफॉर्मेशन था कि हम ये चीजें बेचते हैं, आप आके हमें ऑफर दीजिए, हम आपका ऑफर एक्सेप्ट करेंगे या रिजेक्ट करेंगे। ठीक है, बोलो ए यार यस और नो लिख दो यार, वीडियो को लाइक कर दो, सत्तर अस्सी बच्चे देखते हो और तीस लाइक है यार, पानी पी लो यार, सब कुछ पढ़ा दूंगा आज की क्लास में। ये सारी एनोटेशंस जो हैं वो मैं आपको टेलीग्राम पे भेज दूंगा, ठीक है, टेलीग्राम पे भेज दूंगा, टेलीग्राम ग्रुप है मेरा देवाशीष पांडे फॉर Judiciary, अभी दिखा भी दूंगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, वीडियो को लाइक कर देना, ठीक है, चलो ओके। इनविटेशन टू ऑफर के बाद अब जब हम प्रपोजल की बात करते हैं तो प्रपोजल से रिलेटेड अभी और चीजें हैं जो आपको समझनी है। जब हम ऑफर की बात ही कर रहे हैं तो इस बात को और समझेंगे कि प्रपोजल कैन बी एक्सप्रेस और इंप्लाइड। एक्सप्रेस हो सकता है, राइटिंग में हो सकता है, ओरल हो सकता है, इंप्लाइड हो सकता है।
जैसे आपकी रोडवेज की बस है, आप बस स्टॉप पे खड़े हो, आपको पता है बारह नंबर की बस आपके घर के पास जाती है, बारह नंबर की बस आई, बस स्टैंड पे रुकी, आप बैठ गए, तो क्या हुआ, ये ये इंप्लाइड हो गया कि भाई तुम बारह नंबर की बस है, इसका ये स्पेसिफिक किराया है, हमें पता है, हमें जाना है, तुम जा रहे हो, तो ये क्या होगा, इंप्लाइड हो गया। एक्सप्रेस क्या हो गया, अपन ने प्रॉपरली बताया रिक्शे वाले को, भैया यहां चलोगे, वो कहता हाँ चलेंगे, कितने पैसे लोगे, सौ रुपए लेंगे, भैया हम पचास देंगे, तो कहता बैठ जाओ, अच्छा बैठ गए आप और चले गए। तो ये क्या हो गया, एक्सप्रेस हो गया, इंप्लाइड हो गया, मतलब एक्सप्रेस हो गया, दोनों हो गया। ये ओरल भी हो सकता है, रिटन भी हो सकता है, सेक्शन नाइन में ये दिया हुआ है। तो प्रपोजल के ऊपर कोई भी ऐसी बाउंडेशन नहीं है। Proposal once rejected comes to an end, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जिसको आपको समझना है। यहां से एक और कंसेप्ट का जन्म होता है जिसको हम बोलते हैं काउंटर ऑफर और क्रॉस ऑफर। लॉ ये कहता है कि अगर किसी भी व्यक्ति ने कोई प्रपोजल दिया है तो वो प्रपोजल हूबहू हंड्रेड परसेंट वैसा ही एक्सेप्ट होना चाहिए। लॉ कहता है मिरर रूल में सेक्शन सेवन में कि अगर कोई भी प्रपोजल दिया गया है तो उस प्रपोजल के लिए यह बहुत महत्वपूर्ण है उसकी एक्सेप्टेंस में कि प्रपोजल एज इट इज किया गया हो, जिसको हम मिरर रूल बोलते हैं। अगर हम मिरर रख दिया जाए तो सारी छवि सेम आ जाएगी। तो लॉ यहां समझाना चाहता है कि अगर आपने कोई भी प्रपोजल दिया है तो अगर आपको सामने वाले का प्रपोजल एक्सेप्ट करना है तो हूबहू वैसा ही करना है। अगर मैंने आपको प्रपोजल दिया कि मैं आपको जुडिशरी के लिए पढ़ाना चाहता हूं, मेरी पचास हजार रुपए फीस है, आप अगर पढ़ना चाहते हो, आपने उसको एक्सेप्ट कर लिया, हाँ सर मैंने आपको बताया एक साल के लिए मैं पढ़ाऊंगा, पचास हजार रुपए फीस है, ये ये सारी चीजें हैं, आपने उसको एक्सेप्ट कर लिया, आपने पचास हजार दे दिया, हमारा कॉन्ट्रैक्ट हो गया। लेकिन अगर मैंने आपसे कहा कि मैं तुम्हें जुडिशरी के लिए पढ़ाऊंगा, एक साल का कोर्स है, पचास हजार फीस है, आपने कहा सर सौ दो सौ कम कर लो और जो है चालीस पैंतालीस हजार ले लो, तो जैसे ही आपने मेरे प्रपोजल की किसी भी कंडीशन को चेंज किया तो लॉ कहता है कि अब आपकी साइड से एक प्रपोजल मेरे पास आया। Now I am the person who will be accepting your proposal. इसका यह मतलब है कि जब मैंने आपसे कहा कि मैं आपको पढ़ाना चाहता हूं, पचास हजार रुपए फीस है, क्या आप मुझसे पढ़ोगे, तो प्रपोजल मैं दे रहा था, एक्सेप्ट आपको करना था। लेकिन जैसे ही आपने कहा कि सर पैंतालीस हजार फीस ले लीजिए, थोड़ा कम कर लीजिए या चालीस हजार फीस ले लीजिए, तो अब आपकी तरफ से प्रपोजल आ गया और अब इसको एक्सेप्ट या ना एक्सेप्ट करना मेरे ऊपर है। तो जब मैंने आपको प्रपोजल दिया, उस प्रपोजल को अगर हूबहू पूरी तरीके से आपने एक्सेप्ट नहीं करते हुए उसमें कुछ अमेंडमेंट सजेस्ट किए, in that case the law says that it is a counter proposal. It is a counter proposal आपकी साइड से, जिसको मैं एक्सेप्ट कर सकता हूं या डिनाई कर सकता हूं। ठीक है, इसको हम बोलते हैं काउंटर प्रपोजल। उसके बाद एक और कंसेप्ट आता है हाँ पीपीटी सब कर देंगे, जनरल ऑफर, जनरल ऑफर की भी बात करेंगे, ठीक है, सब करेंगे, सब करेंगे सारी चीजें। यार कैसे तुम लोग कह रहे हो लाइक किया यार, अभी भी लाइक नहीं बढ़ रहा है, या तो मैं रिफ्रेश करके देखूं, कुछ तो गड़बड़ झाला चल रहा है। हाँ हो गए, हो गए, हो गए, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, मेरी साइड से दिक्कत है, रिफ्रेश करने की जरूरत थी। नो प्रॉब्लम है जी, नो प्रॉब्लम है जी। चलो, तो proposal once rejected comes to an end, ये समझ में आ गया, काउंटर प्रपोजल। इसी के साथ एक और छोटा सा बच्चों जैसा कंसेप्ट आता है जिसका आज के जमाने में कोई भी रिलेवेंस नहीं है, लेकिन छोटा सा कंसेप्ट है जिसको बोलते हैं क्रॉस प्रपोजल। और इसमें एक केस है छोटा सा, टिन वर्सेस हॉफमैन। ये पूरे जिंदगी से कॉन्ट्रैक्ट में पूछा जा रहा है और मुझे समझ में भी नहीं आता इसका क्या मतलब है। क्रॉस प्रपोजल का मतलब होता है same parties, same subject matter, same terms. इसका मतलब मैंने यहां से आपको एक प्रपोजल लिखा कि क्या मैं तुम्हें Judiciary की कोचिंग पढ़ाना चाहता हूं, एक साल का ड्यूरेशन है, पचास हजार रुपए में फीस लूंगा। मैंने एक लेटर तुम्हें भेजा, तुमने उधर से एक लेटर भेजा कि Devashish Sir मैं आपसे Judiciary की कोचिंग पढ़ना चाहता हूं एक साल के लिए और पचास हजार रुपए दे सकता हूं मैं, वो आपने मुझे भेज दिया। इसको क्रॉस ऑफर कहते हैं। हालांकि 1872 में लेटर्स चलते होंगे और बाकी सारी चीजें होंगी तब ये चलता होगा, आज के टाइम पे इसका कोई रिलेवेंस नहीं है, इंस्टेंटेनियस रूल की तरह सारे कॉन्ट्रैक्ट होते हैं तो उसकी जरूरत नहीं है। बट टिन वर्सेस हॉफमैन का एक केस था जो इस पे ही डील करता है। तो लॉ ने बस इसमें इतना समझाया था कि अगर कोई क्रॉस ऑफर है, मेरी साइड से ऑफर है, आपकी साइड से ऑफर है, तो ये जो दोनों क्रॉस ऑफर है ये म्यूचुअल एक्सेप्टेंस कॉन्स्टिट्यूट नहीं करेंगे। इसका मतलब भले ही हम दोनों सेम चीज बोल रहे हैं और सेम चीज के लिए ऑफर कर रहे हैं, लेकिन इसको एक्सेप्टेंस प्रेज्यूम नहीं किया जाएगा। किसी ना किसी एक व्यक्ति को एक्सेप्ट करना पड़ेगा, या तो मैं आपका ऑफर एक्सेप्ट करूं या आप मेरा ऑफर एक्सेप्ट करें, किसी ना किसी को एक का ऑफर जो है वो एक्सेप्ट करना पड़ेगा। क्रॉस ऑफर में भले ही पार्टी सेम है, सब्जेक्ट मैटर सेम है, सब कुछ सेम है, it doesn't means that it amounts to acceptance. तो इतना सा ही प्रिंसिपल है क्रॉस ऑफर का जो आपको समझना है और याद रखना है, बस, ठीक है। Hyde versus Wrench counter offer का है, एब्सोल्यूट एंड अनक्वालिफाइड होना चाहिए, सेवन क्लॉज वन में मिरर रूल दिया हुआ है, आपको ये बात बचपन से पता है। अब प्रपोजल दो तरीके के हो सकते हैं, जनरल और स्पेसिफिक। जनरल का मतलब वर्ल्ड एट लार्ज को, स्पेसिफिक का मतलब किसी एक इंसान को। बेटा बता तो दिया क्रॉस वर्सेस, सर समझ नहीं आया, क्या नहीं समझ आया बच्चा, इसमें क्या ही दिक्कत था यार। एक छोटा सा कंसेप्ट है क्रॉस ऑफर और काउंटर ऑफर। मैंने अगर आपको कोई भी ऑफर दिया, उस ऑफर में अगर आपने कुछ भी चेंज किया तो अब आपके द्वारा उसको एक्सेप्ट नहीं किया जा सकता, अब आपकी तरफ से ऑफर है मेरे लिए और मुझे इसको एक्सेप्ट करना पड़ेगा, ये क्रॉस ऑफर हो गया। काउंटर ऑफर का मतलब हुआ कि सिंपल सेम चीजें, जो मु-, जो टर्म्स, जो पार्टीज, जो सब्जेक्ट मैटर, सब कुछ मैंने आपको भेजा, वही आपने मुझे भेजा, और हम दोनों के जो लेटर्स थे वो आपस में क्रॉस हो गए, तो हमारे जो प्रपोजल थे वो क्रॉस हो गए। लेकिन लॉ बस इतना कहता है प्रपोजल भले ही क्रॉस हुए हो, एक्सेप्टेंस तो जरूरी है, बिना एक्सेप्टेंस के इसको कॉन्ट्रैक्ट नहीं माना जाएगा, ठीक है। चलो आप समझ लेना बेटा, वीडियो नहीं तो पीछे करके देख लेना।
Types of proposal, general and specific. Specific किसी स्पेसिफिक इंसान को किया जाने वाला प्रपोजल स्पेसिफिक, जनरल मतलब वर्ल्ड एट लार्ज को। जनरल प्रपोजल में सबसे बड़ा केस आता है Carlill versus Carbolic Smoke Ball, Harbhajan Lal versus Harcharan Lal. Law यहां पे एक छोटा सा कंसेप्ट समझाता है। देखो बहुत ध्यान से सुनना, मेरी एक एक लाइन एक एक वर्ड को अगर आप सुनते जाओगे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। देखने में लगेगा सर इतनी देर प्रपोजल की बात की है, लेकिन मैंने आपको कॉन्ट्रैक्ट के इतने सारे कंसेप्ट समझा दिए हैं कि आपको मजा आ गया होगा। और मुझे क्लास के अंत में, क्लास जब खत्म हो जाएगी तो नीचे कमेंट्स में जरूर बताना कि आपको ये लेक्चर कैसा लगा। आप लोग का मोटिवेशन अगर रहेगा, अगर आप लोग के कमेंट्स आएंगे, मुझे अगर यहाँ पे इस वीडियो के एक हफ्ते में कुछ ऐसा दस हजार व्यूज मिल गए और पाँच सौ कमेंट मिल गए तो मैं agency bailment pledge indemnity guarantee भी करवाऊंगा। ठीक है, ये मेरी हर बार शर्त रहती है। एक दो बार पहले भी पढ़ाया है शायद मैंने कॉन्ट्रैक्ट अलग अलग प्लेटफॉर्म से, बट ठीक है। हाँ, अब मैं बता रहा था आपको किसकी बात, जनरल ऑफर की बात। मैंने, मैं आपको बता रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा। जब आप पढ़ते हो वन, वन परसेंट सिग्निफाइज, तो हमारा लॉ जो है वो इस बात को रिकॉग्नाइज करता है कि ब्रो ये बात समझनी है कि प्रपोजल जिसके द्वारा दिया जा रहा है वो व्यक्ति सर्टेन होना चाहिए, लेकिन जिसके द्वारा वो प्रपोजल एक्सेप्ट किया जा रहा है वो अनसर्टेन भी होगा तो चलेगा, मतलब वो वर्ल्ड एट लार्ज को हो सकता है। इसी से जनरल ऑफर का कंसेप्ट आता है। मतलब जो व्यक्ति प्रपोजल इनिशिएट कर रहा है वो व्यक्ति सर्टेन होना जरूरी है, लेकिन सामने वाला जो व्यक्ति एक्सेप्ट करेगा वो वर्ल्ड एट लार्ज हो सकता है, वो जनरल इन नेचर हो सकता है, स्पेसिफिक होना जरूरी नहीं है। ये वर्ड्स का इंटरप्ले है डेफिनेशन में। हालांकि मेरा प्रपोजल जब मैं पेड में पढ़ाता हूं, मतलब वो पूरे डिटेल्ड कोर्स में पढ़ाता हूं, तो मेरा प्रपोजल ही चलता है दस दिन तक, बट उस पर नहीं जाना है, बेसिक बात ये समझनी है। मैं आपको सारा क्रक्स बता रहा हूं हर चीज का। तो लॉ बस इतना समझाता है। एक केस था अपना Carlill versus Carbolic Smoke Ball. इन्होंने सिंपल कुछ नहीं किया था, इन्होंने अपनी एक दवाई इन्वेंट करी थी और इन्होंने कहा था कि अगर आप हमारी दवाई को छह वीक्स तक रेगुलरली खाते हैं, जो भी छह सात वीक्स जो भी था, छह वीक्स तक रेगुलरली खाते हैं, तो आपको स्पेसिफिक टाइप का जो इन्फ्लुएंजा है या जो बीमारी हमारे यहाँ चल रही है वो आपको नहीं होगी, सिंपल। तो ये चीज इन्होंने करी थी Carlill, Carlill, Carbolic Smoke Ball company ने। कार्बोलिक स्मोक बॉल कंपनी, इस कंपनी ने एक स्मोक बॉल निकाली थी, खेलने वाला बॉल नहीं है, मतलब एक टैबलेट निकाली थी जिसमें उन्होंने कहा कि अगर आप इस टैबलेट को छह हफ्ते तक खाते हैं तो आपको इस तरीके की कोई भी बीमारी, कोई भी इन्फ्लुएंजा जिसको उन्होंने प्रोक्लेम किया था वो नहीं होगा। अब कार्लिल भाई अपने मस्त तो एक दिन, अब कार्लिल कहीं भी, भी रहता है उससे कोई मतलब नहीं है, Carbolic Smoke Ball company Carlill को जानते भी नहीं होंगे, लेकिन कार्लिल अपना एक दिन बढ़िया नाश्ता वाश्ता करके निकला और उसने कहा ये सही है। उसमें ये लिखा था कि अगर आपने हमारी दवाई खाई और उसके बाद आपको इन्फ्लुएंजा हो गया तो हम आपको दस लाख रुपए देंगे। उन्होंने एक फंड भी बना दिया था अलग से। कार्लिल भाई अपना शाम को चाय वाय पी के निकले, उन्होंने कहा ये सही है यार, इनकी दवाई खा लेते हैं तो इन्फ्लुएंजा नहीं होगा, और अगर हो भी गया तो पैसे मिलेंगे। तो वो गए अपना मेडिकल स्टोर से ली, उन्होंने खाई। खाने के बाद उन्होंने पूरा कोर्स किया, कैसे प्रूव किया कैसे नहीं प्रूव किया उस पर नहीं जाना है, उन्होंने अपना पूरा कोर्स किया और उसके बाद उनको इन्फ्लुएंजा हो गया। तो वो बोले यार ये तो बहुत ही बढ़िया है। अब ये कार, कार्बोलिक स्मोक बॉल कंपनी के पास पहुंचे कि भाई लाओ मेरा पैसा। तो कार्ले, कार्बोलिक स्मोक बॉल कंपनी ने कोर्ट में यह बात रखी कि प्रपोजल मस्ट बी एक्सेप्टेड, अगर इस बंदे को खानी थी तो पहले ये हमारे पास आता और बोलता हमने आपका प्रपोजल एक्सेप्ट किया है, हम इसको खाने जा रहे हैं सात दिन, सात हफ्ते तक, और फिर अगर हमें होगा तो आप हमें पैसा देंगे। तो उन्होंने कहा कि सर प्रपोजल जो है वो एक्सेप्ट भी होना चाहिए और दूसरी बात प्रपोजल स्पेसिफिक भी होना चाहिए, हमने इनको दिया था ये कैसे पता चलता है। तो दोनों ही पॉइंट्स ने कोर्ट ने समझाया। पहली चीज तो प्रपोजल जनरल हो सकता है, प्रपोजल जिसके द्वारा दिया गया वो स्पेसिफिक होना चाहिए, वर्ल्ड एट लार्ज को दिया जा सकता है। और दूसरी जो मेन बात इन्होंने कही वो ये कही कि जनरल ऑफर के कंटेक्स्ट में the performance amounts to acceptance, the performance amounts to acceptance. इसका मतलब जब वर्ल्ड एट लार्ज को आपने कोई भी प्रपोजल दिया है, जब आपने वर्ल्ड एट लार्ज को कोई भी प्रपोजल दिया है, तो ये बात बहुत महत्वपूर्ण है कि कोई भी व्यक्ति अगर आपकी कंडीशन को फुलफिल करता है तो इट अमाउंट्स टू एक्सेप्टेंस, उसमें उसको अलग से कुछ एक्सेप्टेंस करने की जरूरत नहीं है। और इनको कार्लिल को पूरा पैसा देना पड़ा। सेम केस था हरभजन सिंह, हरभजन लाल वर्सेस हरचरण लाल, इंडियन केस था ये, carbolic smoke ball English case था। लेकिन इसमें एक छोटा सा पॉइंट और आता है जो है theory of first information. Theory of first information, मान लीजिए मैं आपसे कहता हूं कि मैंने वर्ल्ड एट लार्ज को एक प्रपोजल दिया है, मैंने वर्ल्ड एट लार्ज को एक प्रपोजल दिया है कि जो भी मुझे बताएगा कि यूपी की वैकेंसी कब आने वाली है उसको मैं एक लाख रुपए दूंगा। ये मैं कर नहीं रहा हूं प्रपोजल, ठीक है, ये this is only for educational purpose. तो अब मान लीजिए कि एकदम से न्यूज आ जाती है वैकेंसी आने वाली है या कुछ हो जाता है। अब एक बच्चा मेरे पास आता है, कहता सर यूपी की वैकेंसी अगले महीने आने वाली है, निकालिए मेरे एक लाख। मैंने उसको दे दिए। फिर दूसरा बच्चा आता है, वो कहता है सर यूपी की वैकेंसी आने वाली है, कहता सर एक लाख रुपए दीजिए। तो ऐसे तो हम बैंकरप्ट हो जाएंगे, इतना पैसा भी हमारे पास नहीं है, और अगर होता भी तो भी हम बैंकरप्ट हो जाते। तो जब हम देखते हैं लालमन शुक्ला वाला केस कि उसके नेफ्यू को लेके आना था, वो भी एक जनरल ऑफर था, तो नेफ्यू तो एक ही था, उसको एक बार कोई ले आया तो ऐसा थोड़ी है कि वो रोज खो जाएगा, रोज कोई लेके आएगा, रोज उससे पैसा लेगा। वो तो एक टाइम का इवेंट होता है ना कि मान लो कल सुबह स्कूल गया, फिर कोई पकड़ के लेके आ रहा है, अरे सर आपका नेफ्यू पैसे दीजिए। वो परसों सब्जी लेने गया, उसको फिर पकड़ के ले आए, सर सर आपका नेफ्यू पैसा दीजिए। तो लॉ कहता है बेटा जनरल ऑफर तो है, लेकिन जनरल ऑफर के नेचर को समझना है। अगर आपका जनरल ऑफर ऐसा है कि वो एक बार में ही एग्जॉस्ट हो जाएगा। कार्लिल वाला एक बार में एग्जॉस्ट नहीं हो रहा है, जितने लोग यूज कर रहे हैं, अगर उन्होंने कैप नहीं लगाई है, अगर उन्होंने कैप नहीं लगाई है कि हम एक करोड़ तक का देंगे पैसा, तब की बात अलग है, लेकिन अगर उन्होंने कैप नहीं लगाई तो कितने भी लोग उसको एक्सेप्ट कर सकते हैं। लेकिन जब हम फर्स्ट इंफॉर्मेशन थ्योरी की बात करते हैं, लालमन शुक्ला की बात करते हैं, तो यहां पे समझने की बात यह है कि भाई यहां पे जैसे ही पहले इंसान ने उस ऑफर का परफॉर्मेंस कर दिया, वैसे ही कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो गया। अब ऐसा नहीं है कि जनरल ऑफर है तो तुम करते ही रहोगे, वो बेचारा सबको पैसा ही देता रहेगा, ठीक है। तो that is the logic. I hope that is very much pretty clear, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो ये फर्स्ट इंफॉर्मेशन है लैचर वर्सेस वॉल्श, ये इंपॉर्टेंट केस है जो फर्स्ट इंफॉर्मेशन थ्योरी पे है। तो यहां पे जाके आपका प्रपोजल का कंसेप्ट खत्म होता है। हमने प्रपोजल समझा, उसके साथ में हमने बहुत सारे सेक्शंस भी समझे, चाहे सेक्शन नाइन समझाओ, सेवन समझाओ, बहुत सारी और चीजें हमने कंसेप्ट है, काउंटर ऑफर समझा, इनविटेशन टू ऑफर समझा। लेकिन जब भी आप प्रपोजल पढ़ते हो तो आपको ये सारी चीजें जानने की जरूरत है। नेक्स्ट टॉपिक इज एक्सेप्टेंस। बहुत धीमे चल रहे हैं हम लोग, बहुत धीमे चल रहे हैं, लेकिन मजबूरी है, चालीस मिनट हो गए हैं लेकिन प्रपोजल ही हो पाया। बट आप सब अगर मेरे साथ रहोगे तो आज चाहे नौ बज जाए चाहे दस बज जाए, मैं इस पूरे कंसेप्ट को खत्म करके जाऊंगा सेवेंटी फाइव। बस शर्त यही है कि आप सबको साथ रहना। देखो मैं औपचारिकता करने नहीं आता हूं। मैंने फर्स्ट क्लास में बोला था कि there is a difference between a YouTuber and a teacher, and we at this platform are trying to bring teachers for you. बहुत सारे लोग वन शॉट करवाते हैं, ठीक है, बहुत सारे लोग यूट्यूब पे कराते हैं, एक क्लास में सब कुछ हो जाएगा, एक से पिछहत्तर तक सब खलास। तुम एक बार देखो जाके वीडियोस उनके भी और मेरे भी, वो हवा में बताएंगे क्या क्या चीजें हैं और ऊपर ऊपर से सारी चीज टच कर देंगे और कह देंगे हो गया। मेरा वो एजेंडा नहीं है। अगर तुम पढ़ने आए हो, अगर मैंने तुमसे बोला है मैं तुम्हें पूरा पढ़ाऊंगा, या तो मैं बोलता नहीं, और अगर बोला है तो मैं शिद्दत से पूरी चीज पढ़ाऊंगा। फिर उसमें ये नहीं, हाँ कभी कभी टाइम का इशू आ जाता है, दो तीन घंटे हो गए खत्म ही साला नहीं हो पाया, तो बात अलग है, मुझे फिर अगले उसमें रखना पड़ता है। लेकिन मेरा ये औपचारिक ये नहीं रहता है कि सिर्फ औपचारिकता कर दी जाए, अगर कोई चीज पढ़ाई जाए तो ढंग से पढ़ाई जाए। मैं इससे भी ज्यादा डिटेल में पढ़ाना चाहता था, लेकिन फिर समय बहुत ज्यादा लग जाता, ठीक है। So that is the agenda. खैर, on that note let's come to acceptance. आपने ये बात पढ़ी थी, आपने ये बात पढ़ी थी कि भाई साहब ये कहां गया, हाँ, proposal when accepted becomes a promise, promise plus consideration becomes an agreement, agreement plus section ten becomes a contract. Proposal हमने समझ लिया क्या क्या होता है प्रपोजल के बारे में, जितनी कहानी Indian Contract Act में बयां की गई है अपन ने सारी समझ ली। Now the next topic that we will be dealing is acceptance. Acceptance क्या है? अगर किसी भी व्यक्ति ने कोई प्रपोजल दिया है तो उसको एक्सेप्ट करना, मतलब उसको उससे अग्री करना ही एक्सेप्टेंस कहलाता है। अभी डिटेल में पढ़ेंगे। तो जब प्रपोजल एक्सेप्ट हो जाएगा तो उस कंसेप्ट को हम प्रॉमिस कहते हैं। तो आपके एमसीक्यू में क्वेश्चन आता है, proposal when once accepted becomes a promise, agreement नहीं, प्रॉमिस, ठीक है। तो ये चीजें आपको पता है। चलिए आ जाते हैं अपन कहां पे, आ जाओ भाई, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, कहाँ गए? एक्सेप्टेंस पे आ जाते हैं। हाँ, एक्सेप्टेंस की जब हम बात करते हैं तो एंसन साहब का एक बड़ा पॉपुलर स्टेटमेंट है जो कई बार प्री में भी पूछा जाता है। An acceptance to an offer, an acceptance to an offer is what a lighted matchstick to a train of gunpowder. Law कहता है कि एक्सेप्टेंस क्या है? Acceptance to an offer is what a lighted matchstick to a train of gunpowder. एक बार आपने प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लिया, उसके बाद एक्सेप्टेंस रिवोक नहीं हो सकती। इंडियन लॉ में कुछ हद तक हो सकती है इंस्टेंट नॉन इंस्टेंटेनियस रूल में, बट वो बहुत आगे की बात है। जनरली लॉ ये समझाता है कि भाई कोई भी प्रपोजल अगर एक्सेप्ट कर लिया और उसमें बाकी सारी चीजें अगर हैं, देखो एक्सेप्टेंस तक तो तुम्हारा वो है कि तुम्हारी विल है, उसके बाद तो प्रोसीजरल रिक्वायरमेंट है, उसके बाद तो प्रोसीजरल रिक्वायरमेंट है। आपने अगर एक्सेप्ट कर लिया मेरा प्रपोजल तो खेल वहीं खत्म हो गया। माइनॉरिटी नहीं है, कोर्शन नहीं है, फ्रॉड, इंडियन इन्फ्लुएंस, ये सब बाकी चीजें हैं, बट सबसे एसेंशियल चीज एक्सेप्टेंस होती है। आप मना कर दो, लॉ तो आपको नहीं बोलता है ना। मैंने आपको बोला भाई पढ़ना है तो मना कर दो, नहीं पढ़ना है सर, कहीं और पढ़ेंगे हम जाके, ठीक है, कोई बात ही खत्म हो गई। तो कोई कॉन्ट्रैक्चुअल ऑब्लिगेशंस क्रिएट ही नहीं हुए। तो एक्सेप्टेंस सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि आप एक्सेप्ट करोगे या नहीं। अगर आप नहीं करते हो तो बात ही खत्म हो गई। Proposal can be accepted by that person only to whom it is made. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अगर किसी स्पेसिफिक पार्टी को प्रपोजल किया गया, ये जनरल ऑफर के केस में नहीं लगेगा लेकिन स्पेसिफिक पे लगेगा। अगर मैं आपको बोलता हूं कि मैं आपको जुडिशियरी के लिए पढ़ाऊंगा, पचास हजार फीस लूंगा, आपको पढ़ना है तो आ जाइए, तो ये प्रपोजल मैंने आपसे किया है, तो कोई और व्यक्ति आके नहीं बोल सकता सर हम फर्स्ट, हम फर्स्ट, हमने एक्सेप्ट कर लिया है, हम पढ़ेंगे आपसे। बिजनेस कन्वीनियंस में मैं शायद उसको पढ़ा भी दूंगा क्योंकि मुझे तो बैच पढ़ाना ही है, लेकिन लॉ क्या कहता है कि अगर कोई भी प्रपोजल किसी स्पेसिफिक व्यक्ति को किया गया है तो हमेशा उस प्रपोजल को वही व्यक्ति एक्सेप्ट कर सकता है, कोई और नहीं। आपको आप लोगों की भाषा में समझाएं, आप लोगों की क्या मतलब आप लोग की जनरेशन की भाषा में समझाएं, तो अगर आप किसी लड़की को प्रपोज करते हो, ठीक है, तो आपका प्रपोजल वही एक्सेप्ट करेंगे ना, कोई और लड़की कह रही हमने एक्सेप्ट कर लिया तो आपको यार क्या मतलब रह गया बात का, समझ रहे हो ना। तो ये सिंपल बात है, अब आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। एक्सेप्टेंस मस्ट बी कम्युनिकेटेड। तीसरी चीज है एक्सेप्टेंस मस्ट बी कम्युनिकेटेड। ये एक्सेप्टेंस का एक और बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है कि अगर एक्सेप्टेंस कम्युनिकेट नहीं करी गई तो फिर वो एक्सेप्टेंस एक्सेप्टेंस नहीं कहलाएगी और आपका प्रपोजल प्रॉमिस नहीं बनेगा। इसका यह मतलब है कि आपने किसी को प्रपोज किया, अब वो मन ही मन हाँ कर रही है लेकिन आपसे बोली नहीं है, तो फिर क्या मतलब है? फ्रेंड जोन है, सिचुएशनशिप, बहुत सारे और बहुत सारे वर्ड्स आ रहे हैं आजकल मार्केट में। लेकिन कहने का मेरा मतलब है कि इसमें एक केस था पावेल वर्सेस ली का। इसमें इस केस के हिसाब से बताते हैं सर, हाँ, MPCJ के लिए हम बात करेंगे, मेंस का बैच लेके आ रहे हैं हम लोग। अभी मैं आपको सारे बैचेस वगैरह दिखा दूंगा अगर किसी को ज्वाइन करना है। थोड़ा सा और पढ़ लेते हैं क्योंकि अभी बहुत शुरुआत है, बहुत कुछ पढ़ाना है, तो थोड़ा एक घंटा पढ़ लेते हैं, फिर थोड़ा सा ब्रेक लेंगे, तब आपको ये सारी कोर्स वोर्स का बता देंगे, टेलीग्राम हैंडल दिखा देंगे, तब कर लेंगे। अभी पढ़ लेते हैं एक घंटा। तो मैं क्या कह रहा था कि पावल वर्सेस ली का एक लैंडमार्क केस है जिसमें क्या हुआ, कुछ नहीं हुआ, एक बच, एक टीचर का इंटरव्यू हुआ हेडमास्टर की पोस्ट के लिए कि भाई तुमको हेडमास्टर बनाना है। अब मैनेजमेंट ने अल्टीमेटली डिसाइड करा कि हाँ इसको बना लेते हैं, ये अच्छा टीचर है। अब क्या हुआ, ये जो अब पावेल था या ली था मुझे भूल गया हूं, ठीक है, लेकिन अब कुल मिला के जो भी कैंडिडेट था उसको विश्वस्त सूत्रों से, मतलब हो सकता है ऑफिस का प्यून या ऑफिस का कोई अधिकारी, उसको बता दिया कि जो है तुम्हारा सिलेक्शन हो गया है, मिठाई विठाई खिलाओ और पार्टी दो और बढ़िया होगा, सब सब हो गया। तो वो खुश हो गया, वो अपना सब मनाने लगा। उसके बाद जो बोर्ड मेंबर्स थे, जो कमेटी थी, उसने अपना डिसीजन चेंज कर दिया और किसी और को हेडमास्टर बना दिया। तो ये पहुंचा कोर्ट, कहता हमें बनाया गया था हेडमास्टर। तो कहते तुमसे बोला कौन? तो कहता है कि वो चपरासी बोला था। तो कहते हैं चपरासी ने तुम्हें ऑफर ही नहीं दिया था कि तुम्हें हेडमास्टर बनना है, या उसको एक्सेप्ट ही नहीं करना था तुम्हारा ऑफर। तुम्हारे ऑफर को जो एक्सेप्टेंस है, मान लीजिए उस टीचर ने ऑफर किया, टीचर ने ऑफर किया कि he wants to be the principal, तो ऑफर किसके द्वारा एक्सेप्ट किया जाएगा? मैनेजमेंट के द्वारा किया जाएगा, ना कि किसी प्यून के द्वारा, because he does not have the authority to decide it. इसमें बहुत ज्यादा वो नहीं होने, सेंटिमेंटल होने की जरूरत नहीं, सर ने बोल दिया प्यून नहीं डिसाइड कर सकता। अथॉरिटी की बात है, सिस्टम की बात है, ऑर्गेनाइजेशन की बात है। तो कहने का मतलब यह है कि ultimately the management has to accept that offer और मैनेजमेंट हैज टू कम्युनिकेट कि भाई हाँ हम तुम्हारा ऑफर एक्सेप्ट करते हैं, लेकिन कोई और नहीं कर सकता। तो लॉ कहता है एक्सेप्टेंस मस्ट बी कम्युनिकेटेड। अगर आपको कम्युनिकेट ही नहीं की गई है तो भले ही मन में कुछ भी सोचा हो, उन्होंने सब कुछ साइन करके अपनी ड्रॉअर में भी रख लिया है, तो भी लॉ कहता है कि वो डीम्ड एक्सेप्टेंस नहीं मानी जाएगी until and unless it has been communicated. हालांकि जब आप आगे पढ़ोगे इसको डिटेल में तो कई बार ऐसा देखा गया है कि आपके जो एक्शंस होते हैं वो कई बार ऐसा देखा जाता है कि उनसे एक्सेप्टेंस कॉन्स्टिट्यूट हो जाती है। मैं एक एग्जांपल बताता हूं। एक कम, दो कंपनी थी, उनके बीच में सामान खरीदा जाता था, रॉ मटेरियल और ये सब चीजें, तो वो लोग बिना कॉन्ट्रैक्ट के काम करते थे। एक बार उन्होंने ये डिसाइड किया कि हम एक डिटेल्ड कॉन्ट्रैक्ट बनाते हैं, एक डिटेल्ड कॉन्ट्रैक्ट बनाया जिसमें नए टर्म्स भी रखे गए और नए टर्म्स को बनाया गया। अब उसमें एक पार्टी ने साइन किया, दूसरे पार्टी के पास दिया गया कि आप साइन कर लीजिएगा। उन्होंने साइन ही नहीं किया, उन्होंने अपनी ड्रॉअर में रखा रहा, लेकिन उनका जो बिजनेस था वो अब नई टर्म्स पे होने लगा। तो लॉ यहां पे समझाता है कि जब आपका एक्शन ऐसा है जहां पे आपने भले ही एक्सेप्टेंस कम्युनिकेट ना की हो, लेकिन नए कॉन्ट्रैक्ट या कॉन्ट्रैक्ट के आधार पे आपने काम करना शुरू कर दिया तो ये डीम्ड एक्सेप्टेंस होगी। वो एक अलग कंसेप्ट है, बट यहाँ पे सिंपल आपको समझना है कि acceptance must be communicated, acceptance must be absolute and unqualified. ये बात आपको समझ में आ गई थी। A proposal when accepted becomes a promise, ये बात समझ में आ गई। प्रपोजल एक्सेप्ट हो जाएगा तो प्रॉमिस बन जाएगा, ठीक है। Acceptance is sine qua non for a contract, मतलब एसेंशियल है, अगर एक्सेप्टेंस नहीं है तो कॉन्ट्रैक्ट का फॉर्मेशन पॉसिबल ही नहीं है। अब एक आता है बड़ा छोटा सा, छोटा तो नहीं कहूँगा, थोड़ा सा टिग्रम वाला है, लेकिन इसको अगर आप सब साथ देंगे, आप सब लोग का जोश रहेगा तो पाँच मिनट में ये भी कंसेप्ट खत्म हो जाएगा। Communication of proposal, acceptance and revocation, जहां पे दो तरह के इंस्टेंटेनियस और नॉन इंस्टेंटेनियस रूल, यानी कि टेलीफोन और पोस्टल रूल के बारे में हम पढ़ते हैं। दो तरीके के रूल होते हैं। बेसिकली कहने का मतलब यहां पे डिसाइड करना है कि कब कम्युनिकेट हुई है प्रपोजल, एक्सेप्टेंस या रिवोकेशन, और कब वहां पे, अ, उसको रिवोक किया जा सकता है। ये दोनों चीजों को समझने के लिए दो रूल्स आते हैं। तो इसको सरल भाषा में अगर कहें तो दो तरीके हैं कॉन्ट्रैक्ट के फॉर्मेशन में, जहां पे एक तरफ आप आमने सामने बैठे हुए हैं या आप फोन पे बात कर रहे हैं और आपके बीच में टाइम गैप नहीं है, उसको हम बोलते हैं इंस्टेंटेनियस रूल। मतलब इंस्टेंटली आप कॉन्ट्रैक्ट को कर रहे हो तो उसमें प्रपोजल, एक्सेप्टेंस, रिवोकेशन कब होता है ये समझना होता है। और एक दूसरा रूल होता है जहां पे टाइम गैप होता है, आपने लेटर लिखा, सामने वाले के पास तीन दिन बाद पहुंचा, फिर तीन दिन बाद आपने प्रपोजल भेजा, सामने वाले ने एक्सेप्टेंस भेजा, फिर आपने कुछ और भेजा। कहने का मतलब टाइम गैप रहता है। तो लॉ समझाना चाहता है इन दोनों रूल्स में अलग-अलग तरीके की चीजें होती हैं। देखते हैं, एक है इंस्टेंटेनियस रूल। इंस्टेंटेनियस रूल में पार्टीज प्रेजेंट है। ए एक प्रपोजर है दिल्ली से जो टेलीफोन करता है बी को, जो कि एक्सेप्टर है मुंबई में। Communication of proposal when complete, तो लॉ कहता है कि अगर इस तरीके का एक ट्रांजैक्शन है, मतलब ए और बी टेलीफोन पे बात कर रहे हैं, ए ने कोई प्रपोजल दिया है, बी ने उस प्रपोजल को एक्सेप्ट करना है, तो इस तरीके के सिनेरियो में क्या होगा देखते हैं। Communication of proposal when complete, law कहता है कम्युनिकेशन ऑफ प्रपोजल कब कंप्लीट हुई, व्हेन बी हियर्स इट। तो ए ने यहां से कोई प्रपोजल दिया टेलीफोन के माध्यम से, बी ने टेलीफोन के माध्यम से उसको सुना। तो लॉ कहता है जैसे ही बी ने टेलीफोन के माध्यम से उस प्रपोजल को सुना, वैसे ही प्रपोजल कंप्लीट हो गया। कम्युनिकेशन ऑफ प्रपोजल कंप्लीट, मतलब अब आप ये नहीं बोल सकते हो कि मेरे पास प्रपोजल नहीं पहुंचा। प्रपोजल आपके पास व-, उसी समय पहुंच गया जब आपने उस प्रपोजल को अपने कानों से सुना।
Communication of acceptance when A hears it. अगर बी ने उस प्रपोजल को एक्सेप्ट करना है तो बी ने उस प्रपोजल को एक्सेप्ट किया, तो जब ए ने उस एक्सेप्टेंस को सुना तब प्रिज्यूम किया जाएगा कि एक्सेप्टेंस हो गई। प्लेस ऑफ कॉन्ट्रैक्ट दिल्ली होगी जहां पे एक्सेप्टेंस हर्ड है। अगर आप सीपीसी को पढ़ते हो तो वहां पे एक चीज आती है, जब आप देखते हो कि अगर आपको डिसाइड करना है कि सूट कहाँ फाइल होगा तो आप देखते हो कॉज ऑफ एक्शन पार्टली और होली अरोज, ठीक है, 19 20 21 में आप देखते हो आ, ये सब लिखा होता है कि कहाँ कहाँ पे ज्यूरिसडिक्शन बनेगी, तो वहां पे एक कंसेप्ट आता है कि कॉज ऑफ एक्शन पार्टली और होली अरोज। तो अगर कोई कॉन्ट्रैक्ट होता है तो कॉन्ट्रैक्ट में अगर कोई ब्रीच होती है, उसके बाद जब आप सीपीसी में उस कॉन्ट्रैक्ट के लिए डैमेजेस मांगने के लिए क्लेम डालते हो तो आप किस कोर्ट में मुकदमा फाइल करोगे उसके लिए आपको यह डिसाइड करना पड़ेगा कि प्लेस ऑफ कॉन्ट्रैक्ट क्या है। तो प्लेस ऑफ कॉन्ट्रैक्ट डिसाइड करने के लिए यह देखा जाता है कि आपका इंस्टेंटेनियस रूल था या नॉन इंस्टेंटेनियस रूल था। अगर इंस्टेंटेनियस रूल था तो आपकी प्लेस ऑफ कॉन्ट्रैक्ट क्या होगी, where the acceptance has been heard. तो प्रपोजल ए ने दिया, बी ने उसको एक्सेप्ट किया, बी ने अपनी एक्सेप्टेंस मुंबई से बोली और ए ने दिल्ली में उसको सुना। तो बॉटम लाइन जो लॉ है वो ये है कि सर इंस्टेंटेनियस रूल में जो प्लेस ऑफ कॉन्ट्रैक्ट है that is the place where the acceptance is heard. और इसमें दो केस हैं, भगवान दास वर्सेस गिरधारी लाल और एंट्रॉज लिमिटेड वाला, ये आपके प्लेस ऑफ कॉन्ट्रैक्ट की बात करते हैं, ठीक है। तो इतनी सी बात आपको इसमें याद रखनी है। अब इंपॉर्टेंट जो आता है वो आता है नॉन इंस्टेंटेनियस रूल। अगर ये आपने समझ लिया तो आपको सब समझ में आ जाएगा, लेकिन मैं कोशिश करूंगा बहुत संभाल के, बहुत सरलता से इसको समझाऊंगा और कोशिश करूंगा कि आपको समझ में आ जाए। नॉन इंस्टेंटेनियस रूल का मतलब होता है पार्टीज इंटरप्रेजेंटस नहीं है। इसका मतलब पार्टीज दूर है और उनके बीच में लेटर के थ्रू कम्युनिकेशन हो रहा है जहां पे टाइम गैप है। तो एक बार देखते हैं, ए ने दिल्ली से एक लेटर भेजा बी के पास मुंबई में, ए ने प्रपोजल भेजा बी के पास मुंबई में, बी ने उस प्रपोजल को एक्सेप्ट किया। तो अब यहां पे देखते हैं कुछ टाइमलाइंस को देखते हैं। टाइमलाइंस क्या है, ए ने बी को प्रपोजल सेंड किया एक जनवरी को, एक जनवरी को ए ने एक लेटर बी को भेजा, ये एक प्रपोजल था। B receives the letter on third January, तो बी को तीन जनवरी को वो लेटर रिसीव हुआ। B send the acceptance on fifth January, B ने उस प्रपोजल का एक्सेप्टेंस पांच जनवरी को पोस्ट किया। A receives the acceptance on seventh January, सात जनवरी को ए को एक्सेप्टेंस रिसीव हुआ। ये डेटा आपको समझ में आ गया, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक तारीख को ए ने प्रपोजल दिया, तीन तारीख को बी को प्रपोजल रिसीव हुआ, पांच तारीख को बी ने एक्सेप्टेंस को पोस्ट किया और सात तारीख को ए को एक्सेप्टेंस रिसीव हुई। ये एक बेसिक ढांचा है।
अब इसको ध्यान में रखते हुए आपको क्या समझना है, acceptance complete as against A on fifth January और acceptance complete against B on seventh January, communication of proposal completed on third January. यहां पे लॉ ये समझाना चाहता है कि सबसे पहला क्वेश्चन आएगा, बेसिकली ये क्वेश्चन इसीलिए पूछा जाता है क्योंकि कई बार लोग कहते हैं कि प्रपोजल था ही नहीं या एक्सेप्टेंस था ही नहीं या क्या दिक्कत आई। तो एक बात इसको जरा समझिएगा, एक बात समझिएगा कि अगर ए ने एक तारीख को प्रपोजल भेजा है और तीन तारीख को बी को प्रपोजल मिला है, तो लॉ कहता है कि जैसे ही बी को प्रपोजल प्राप्त हुआ, the communication of proposal is complete, मतलब प्रपोजल पहुंच चुका है। प्रपोजल से ज्यादा यहां पे इंपॉर्टेंट ये है कि एक्सेप्टेंस कब बाइंडिंग होगी। ध्यान से समझना। Now this is complex, this is complex, I will try to make it very simple, but this is a bit complex. Law समझाना चाहता है कि प्रपोजल का जो एक्सेप्टेंस है वो दोनों पार्टीज पे अलग-अलग तरीके से बाउंड होंगे। इसका मतलब यह है कि ए ने प्रपोजल दिया है, बी एक्सेप्टेंस दे रहा है, ठीक है, ए ने प्रपोजल दिया है, बी एक्सेप्टेंस दे रहा है। तो यहां पे आपको समझना बेटा यह है कि बी अपनी एक्सेप्टेंस से कब बाउंड होगा और ए अपनी बी की एक्सेप्टेंस से कब बाउंड होगा, क्योंकि आपको पता है acceptance is what matches match, match box और match stick to a train of gun powder. तो लॉ यहां समझना चाहता है कि दो पार्टीज हैं ए और बी, बी ने एक्सेप्टेंस अपनी ट्रांजिट में डाल दी। लॉ बस आपको इतना समझाना चाहता है कि उस एक्सेप्टेंस से ए कब बाउंड होगा और उस एक्सेप्टेंस से बी कब बाउंड होगा। तो लॉ यहां पे कहता है कि acceptance, acceptance complete against A on fifth January. इसका मतलब यह है कि आपको बस इतना समझाया जा रहा है कि बी ने जैसे ही अपनी एक्सेप्टेंस ट्रांजिट में डाल दी वैसे ही ए बाउंड हो गया। इसका यह मतलब है कि मैंने अगर एक लेटर आपको लिखा कि मैं अपना घर एक करोड़ में बेचना चाहता हूं, आप खरीदोगे, एक तारीख को मैंने आपको लिखा, आपके पास तीन तारीख को पहुंच गया, आपने पांच तारीख को मुझे एक्सेप्टेंस भेज दी कि Devashish sir I will buy your home for the said price, ठीक है, आपने पांच तारीख को एक्सेप्टेंस भेज दी, आपने जैसे ही वहां से एक्सेप्टेंस भेजी, छह तारीख को मान लो मैंने इसी प्रॉपर्टी को किसी और को बेच दिया, तो ये जो ट्रांजैक्शन है ये इनवैलिड है, क्योंकि हमारे बीच के कॉन्ट्रैक्ट की जो एक्सेप्टेंस थी वो हो चुकी थी। तो हमारा कॉन्ट्रैक्ट अगर बाकी सारी रिक्वायरमेंट फुलफिल थी तो वो उसी समय फ्रेम हो गया था एज अगेंस्ट मी।
मतलब I am bound to perform the contract. तो लॉ कहता है अगर दो पार्टीज के बीच में लेटर के द्वारा कम्युनिकेशन हो रहा है तो जैसे ही एक्सेप्टेंस को पोस्ट किया गया है वैसे ही जो प्रपोजर होता है वो बाउंड हो जाता है, मतलब वो अब बैकआउट नहीं कर सकता। लेकिन complete as against B, B कब बाउंड होगा? बी बाउंड होगा जब एक्सेप्टेंस मुझ तक पहुंचेगी। इसका मतलब कि अगर आपने अगर आपने, अ, 5 तारीख को एक्सेप्टेंस भेजी और वो एक्सेप्टेंस मुझे 7 तक मिली, तो 7 के बाद आप बाउंड हो गए। इसका मतलब यह है कि 7 के पहले आप उस एक्सेप्टेंस को रिवोक भी कर सकते हो। और 6 तारीख को आप बाउंड नहीं हो, भले ही आपने एक्सेप्टेंस दे दी है, आपकी एक्सेप्टेंस जब मुझ तक पहुंचेगी तब आप बाउंड हो गए। लेकिन आपकी एक्सेप्टेंस जैसे ही आपकी पावर के बाहर निकली वैसे ही मैं बाउंड हो जाऊँगा। यह है नॉन इंस्टेंटेनियस रूल में प्रपोजल और एक्सेप्टेंस। बोलो, किसी को समझ में आया? थोड़ा सा डिफिकल्ट हो गया होगा, मैं जानता हूँ। इसमें प्लेस ऑफ कॉन्ट्रैक्ट जो होगा वो मुंबई होगा, जहाँ से एक्सेप्टेंस पोस्ट की गई है, जहाँ से एक्सेप्टेंस पोस्ट की गई है प्लेस ऑफ कॉन्ट्रैक्ट वहाँ होगा। हमने इंस्टेंटेनियस में पढ़ा जहाँ पे एक्सेप्टेंस हियर की गई थी, लेकिन यहाँ पे जहाँ पे एक्सेप्टेंस पोस्ट की गई है वहाँ पे होगा। बोलो, किसी को समझ में आया? कहना हियर है, यस और नो? समझ में आ गया? ठीक है, ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। जुकाम हो गया, कोल्ड हो गया। कंसिडरेशन टू डी में कंसिडरेशन है, सेक्शन 25 में रिक्वायरमेंट्स है, ठीक है। अब जिसको नहीं समझ आया वो पीछे करके देख लेगा, ठीक है। Section two D talks about consideration, whereas section 25 talks about the requirements of consideration, ठीक है। तो आइए इसको पढ़ते हैं, समझते हैं कि क्या है, ठीक है। Consideration must move at the desire of the promiser, may be given by the promisee or any other person, can be past, present or future, something of real value in lieu of promise.
अपन ने पढ़ा था कि प्रपोजल जब एक्सेप्ट किया जाता है तब वो प्रॉमिस बनता है, और प्रॉमिस के ल्यू में जो चीज दी जाती है उसको हम कंसिडरेशन बोलते हैं। इसका क्या मतलब है? मैं आपको प्रॉमिस करता हूं कि मैं आपको पढ़ाऊंगा, उसके ल्यू में आप मुझे क्या दे रहे हो? पैसे दे रहे हो। तो लॉ ये समझाता है कि कंसिडरेशन क्विड प्रो क्वो तो है, बट प्रपोजर जो प्रॉमिस कर रहा है, ठीक है, उसके कंटेक्स्ट में आप उसको कंसिडरेशन दे रहे हो। दोनों तरफ से हो सकती है कंसिडरेशन, मेरी तरफ से एक कंसिडरेशन होगी, आपकी तरफ से दूसरी होगी, वो, वो तो आपको क्लियर है। कंसिडरेशन जो होती है वो समथिंग ऑफ रियल वैल्यू होनी चाहिए, ये अभी हम आगे भी पढ़ेंगे। कंसिडरेशन के कंटेक्स्ट में लॉ कहता है कि adequacy of consideration is not the concern of law but it should be of some value. इसका ये मतलब है कि कंसिडरेशन कितनी है या कितनी नहीं है ये लॉ का कंसर्न नहीं है, लेकिन वो रियल वैल्यू की होनी चाहिए, ठीक है। इसके बाद may be given by the promiser और एनी अदर पर्सन। देखो एक कंसेप्ट है, मैं आपको शॉर्ट में समझा देता हूं क्योंकि इसमें बेकार में आप लोग परेशान हो गए, इसलिए फटाफट से इसको समझा देता हूं। देखो एक चीज होती है जिसको हम बोलते हैं प्रिविटी। प्रिविटी का मतलब होता है पार्टीज टू द कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है। एक चीज होती है प्रिविटी ऑफ कंसिडरेशन और एक चीज होती है privity of contract. Privity of contract का मतलब यह होता है कि जो पार्टीज टू द कॉन्ट्रैक्ट है वही एक दूसरे के अगेंस्ट सूट कर सकती हैं या उनसे डैमेजेस क्लेम कर सकती हैं या अपने राइट को एनफोर्स कर सकती हैं। तो पार्टीज टू द कॉन्ट्रैक्ट जो होती हैं वो होती हैं, उसको हम बोलते हैं प्रिविटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट। और एक होता है privity of consideration. Privity of consideration का मतलब है कि क्या कॉन्ट्रैक्चुअल पार्टीज के द्वारा ही कंसिडरेशन मूव करेगा या कंसिडरेशन थर्ड पार्टी से भी मूव कर सकता है। यह होता है प्रिविटी ऑफ कंसिडरेशन। बार बार इस पे सवाल आता है, आपको इतना समझना है कि इंडिया में प्रिविटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट अप्लाई करता है लेकिन प्रिविटी ऑफ कंसिडरेशन अप्लाई नहीं करता है। इंग्लिश लॉ में प्रिविटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट भी अप्लाई करता है और प्रिविटी ऑफ कंसिडरेशन भी अप्लाई करता है। Strangers to a contract can not be the party to the consideration, ये बात इंग्लिश लॉ में लिखी हुई है। लेकिन इंडिया के केस में जरूरी नहीं है जो पार्टीज टू द कॉन्ट्रैक्ट है उन्हीं से कंसिडरेशन फ्लो हो, कंसिडरेशन थर्ड पार्टी से भी फ्लो हो सकता है। तो प्रिविटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट या प्रिविटी ऑफ कंसिडरेशन का मतलब होता है कि कोई भी तीसरा आदमी आपके कॉन्ट्रैक्ट या कंसिडरेशन के बीच में नहीं आ सकता। लेकिन, लेकिन जब हम इसको समझते हैं कि इंडिया में अप्लाई होता है या नहीं, तो इंडिया में प्रिविटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट का प्रिंसिपल अप्लाई होता है और प्रिविटी ऑफ कंसिडरेशन का प्रिंसिपल नहीं अप्लाई होता है। ठीक है, इस बात को समझ गए। तो आप देखो तो no privity of consideration, only privity of contract. Dutton versus Poole, Chinnamma versus Ramaiah, ये दो केस थे जिन्होंने इस पूरे कंसेप्ट को समझाया था। इंग्लिश लॉ में दोनों ही कंसिडरेशन लगते हैं ट्विडल वर्सेस एटकिंसन के केस में। Adequacy is of no issue. Adequacy of consideration एक जगह आएगा जब हम अनड्यू इन्फ्लुएंस की बात करेंगे, जब हम सेक्शन 10 में देखेंगे अनड्यू इन्फ्लुएंस की बात हो रही है तो अनड्यू इन्फ्लुएंस के आधार पे जो है वो चीज आएगी। तो ये हमारे बेसिक कंसेप्ट्स हो गए, प्रपोजल, एक्सेप्टेंस, आ, क्या नाम है, प्रॉमिस बन जाएगा, कंसिडरेशन होगा, अग्रीमेंट अपने आप बन जाएगा। तो अग्रीमेंट जब बन गया तो नेक्स्ट टॉपिक जो आता है वो हमारा आता है सेक्शन 10। नाउ सेक्शन 10 को एक बार समझते हैं। सेक्शन 10 क्या कहता है, जरा इसको पढ़िएगा। सेक्शन 10 एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन है Indian Contract Act का, जो पूरे कॉन्ट्रैक्ट की फॉर्मेशन को डिसाइड करता है। देखो कहता है ऑल अग्रीमेंट्स आर कॉन्ट्रैक्ट। वही बात है जो हमने कही थी, जो हमने अपने चार्ट में लिखी थी कि अगर अग्रीमेंट में सेक्शन 10 की रिक्वायरमेंट्स फुलफिल हो गई तो अग्रीमेंट क्या कहलाएगा, कॉन्ट्रैक्ट कहलाएगा। कहते हैं all agreements are contract if they are made by free consent of the parties, competent to contract for a lawful consideration and with a lawful object and not hereby declared to be void. Law कहता है कि हर वो अग्रीमेंट कॉन्ट्रैक्ट है, हर वो अग्रीमेंट कॉन्ट्रैक्ट है जो फ्री कंसेंट से है, कॉम्पिटेंट पार्टीज पे है, lawful object and lawful consideration पे है, नॉट डिक्लेयर्ड वॉइड है, मतलब जिसको लॉ ने एक्सप्रेसली वॉइड नहीं डिक्लेयर किया। तो अगर आप देखो तो फ्री कंसेंट अभी हम पढ़ेंगे 13, 14, 15 से लेके 13, 14 में फ्री कंसेंट समझाया गया। तो लॉ कहता है कि अगर कोई भी अग्रीमेंट फ्री कंसेंट से, मतलब उसमें coercion, undue influence, fraud, misrepresentation, mistake नहीं हुआ है, कॉम्पिटेंट पार्टीज माइनर या डिस्क्वालीफाइड बाय लॉ नहीं है, lawful object and lawful consideration section 23 में था, नॉट डिक्लेयर वॉइड, अगर जो भी हमारे दिए गए हैं उनमें वॉइड डिक्लेयर नहीं है, in that case the law says that the agreement will become a contract. तो अग्रीमेंट को कॉन्ट्रैक्ट बनने के लिए सेक्शन 10 की रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल करना है, और यही सारी सेक्शन 10 की जो रिक्वायरमेंट्स है यही तुम्हारी सेक्शन नंबर 36 तक चलती है। तो फटाफट से इनको समझते हैं। कंसेंट सबसे पहले आते हैं, तो कंसेंट सेक्शन 13 में डिफाइंड है। सेक्शन 13 में कंसेंट बोलता है meeting of minds, consensus ad idem, in the same same thing in the same sense. Free consent, देखो 13 में कंसेंट डिफाइंड है कि कंसेंट क्या होता है, मीटिंग ऑफ माइंड्स। 14 में कहता है फ्री कंसेंट क्या है, 14 में समझाता है फ्री कंसेंट क्या है। तो वो कहता है कंसेंट का मतलब होता है, मतलब दोनों रिक्वायरमेंट होनी चाहिए। एक तो आप same thing in the same sense के लिए अग्री कर रहे हो, साथ में coercion, fraud, misrepresentation, undue influence या मिस्टेक नहीं होना चाहिए। That is the requirement of section number 14। ठीक है, तो सेक्शन नंबर 14 कहता है कि कंसेंट मतलब होता है meeting of minds, free consent का मतलब होता है meeting of minds plus not caused by coercion, fraud, misrepresentation, undue influence और मिस्टेक। तो ये फ्लो कहां से हो रहा है? फ्लो सेक्शन 10 से हो रहा है, और उसके भी पीछे जाओगे तो फॉर्मेशन ऑफ कॉन्ट्रैक्ट से ही सब चीज हो रहा है कि सेक्शन 10 क्या कह रहा है भाई, फ्री कंसेंट होनी चाहिए, तो फ्री कंसेंट होनी चाहिए तो ये सब होना चाहिए। That is what the law is. बोलो समझ में आया? चलो अब एक काम करते हैं, 2 मिनट का ब्रेक लेते हैं, ठीक है। मैं भी थोड़ा सा पानी वानी पी लेता हूँ, तुम लोग भी पानी पी लो, ठीक है। We resume in 5 minutes, 5 minutes भी ज्यादा हो जाएगा, 2 से 3 मिनट में मिलते हैं। कितना हो रहा है टाइम? 13 हो रहा है।
सत्रह बज के सत्रह मिनट पे वापस मिलते हैं, ठीक है। एक मिनट का ब्रेक ले रहे हैं, यहीं पे हूं मैं, ठीक है। बैक एट सेवनटीन सेवनटीन, तीन से चार मिनट है। आ, आप लोग पानी वानी पी लो, चाय वाय मत पीने लगना, उसमें समय लग जाएगा। तीन मिनट में आके मैं शुरू कर दूंगा, ठीक है। सत्रह सत्रह पे मैं शुरू कर दूंगा, तो आप आ जाइए। मैं भी थोड़ा सा वॉशरूम हो लेता हूँ, पानी पी लेता हूँ और फिर वापस से मिलते हैं, ठीक है।
हाँ जी आ गए, आ गए, कोई गया ही नहीं कि आ गए, क्या रहा? अरे वाह, अरे वाह मेरे प्यारे बच्चों, जितने छोड़ के गए थे उतने ही रहे, क्या बात है। एक ही तो दिल है, कितनी बार जीतोगे। हाँ मैं तुम लोग के लिए तो आज कुछ वो लेके आने वाला था, कुछ लाइनें बढ़िया बढ़िया, लेकिन फिर मुझे समय नहीं मिल पाया। ठीक है, एक लाइन सुनाता हूँ, चलो दरवाज़ा उठाना, एक लाइन सुनाता हूँ। दिल ना उम्मीद तो नहीं, नाकाम ही तो है, लंबी है गम की शाम मगर शाम ही तो है। अगर एग्ज़ाम नहीं निकल रहा है, पढ़ाई नहीं हो पा रही है या एग्ज़ाम नहीं आ रहा है, तो परेशान मत हो, चीज़ें जल्दी बेहतर होंगी। ठीक है, अगली क्लास से एक बढ़िया कोई कोटेशन लेके आएंगे मोटिवेशन वाली, ठीक है, ताकि आप लोग का वो चलता रहे।
चलिए जी शुरू करते हैं, चलिए लेट्स स्टार्ट। हाँ भाई, तो अपन समझ में आया सेक्शन 10 की बात अपन कर रहे थे, ठीक है। सेक्शन 10 की अपन बात कर रहे थे, फ्री कंसेंट की हम बात कर रहे थे, coercion, fraud, misrepresentation, undue influence, mistake, ठीक है। चलो आ जाओ, देखो अब यहाँ पे समझो क्या है कि लॉ ने समझाया कंसेंट क्या है, कंसेंसस एड एडम। फ्री कंसेंट क्या है, फ्री कंसेंट क्या है, फ्री कंसेंट क्या है, फ्री कंसेंट कुछ नहीं है, फ्री कंसेंट है ऐसी consent that is not caused by coercion, fraud, misrepresentation, undue influence और मिस्टेक। अब आपको यह पता होना चाहिए कि कोर्शन, फ्रॉड और मिसरिप्रेजेंटेशन सेक्शन 19 में वॉइडेबल दिए गए हैं, अनड्यू इन्फ्लुएंस 19 ए में वॉइडेबल है। इसका मतलब वो वॉइड डायरेक्टली नहीं है, लेकिन जिस पार्टी के साथ उसकी कंसेंट फ्री नहीं ली गई है उसके पास ऑप्शन है कि वो कोर्ट में जाके अपने कॉन्ट्रैक्ट को वॉइड डिक्लेयर करवा सकते हैं। So that is the difference between it, ठीक है। और मिस्टेक आइदर वैलिड और नॉट वॉइडेबल होती है, इस पे अभी हम डिस्कशन करेंगे, इस पे अभी हम डिस्कशन करेंगे, ठीक है। चलो अब शुरू करते हैं फटाफट से। देखो कोर्शन की बात करें, अब यहां से लिखा नहीं हुआ है तो अपने को थोड़ा सा तेजी से करना पड़ेगा और लिखना भी पड़ेगा, तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। मैं बोलता जाऊंगा, पढ़ाता जाऊंगा, लिखता जाऊंगा तो वो आपको समझ में आ जाएगा। रुक जा भाई। देखो जब हम सेक्शन 15 में कोर्शन की बात करते हैं, कोर्शन की बात करते हैं मेरे प्यारे बच्चों, तो आप देखो कोर्शन सिंपल कहता है। कोर्शन क्या है? तो कोर्शन कहता है कि कमिटिंग एनी एक्ट, कोई भी ऐसा एक्ट आप कमिट करते हो जिसमें ऐसा एक्ट कमिट करते हो जो कि फॉरबिडन बाय आईपीसी है। अरे ये धीमे क्यों चल रहा है यार, फॉरबिडन बाय आईपीसी है, ठीक है, या फिर आप अनलॉफुली लॉफुली detaining the property, property, ये दो चीजें आती हैं क्वेश्चन में कि अगर आप कोई भी ऐसा एक्ट करके सामने वाले की एक्सेप्टेंस को लेते हो, ऐसा एक्ट करके जो कि फॉरबिडन बाय आईपीसी है या unlawfully detaining the property of the person, इन दोनों चीज, इन दोनों चीजों के एक्ट को या तो आप करते हो या फिर आप इसको थ्रेटन करते हो। मतलब या तो आप एक्चुअल एक्ट कर सकते हो या फिर आप थ्रेटन कर सकते हो। अरे।
सब्र करो, वो बहुत लंबा फाइल हो गया था ना, तो उस वजह से वो हैंग कर रहा था। अब ये नहीं हैंग करेगा, ठीक है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, मैं नोट्स आपको दे दूंगा, वो कोई इशू नहीं। तो मैं आपको समझा रहा था कि जब हम कोर्शन की बात करते हैं सेक्शन 15 में कोर्शन की बात करते हैं, तो कोर्शन में या तो आपने any act forbidden by IPC किया हो, या फिर any, uh, detaining, detaining the property of the person हो, या फिर इन दोनों चीजों का थ्रेटन किया हो। अगर इस चीज को आप करते हो तो this amounts to coercion under section 15। ठीक है, यहां पे आपको समझना है। यहां पे दो तीन चीजें और आपको समझनी है फटाफट से। ये है कि, अ, जैसे थ्रेट टू स्ट्राइक ये कोर्शन में नहीं आता है, थ्रेट टू कमिट सुसाइड जो है ये कोर्शन में आता है। भले ही committing suicide is not an offence under IPC, attempt to commit suicide is an offence, attempt to commit a suicide is offence, but committing a suicide is not offence. तो उस हिसाब से अगर आप कोई व्यक्ति कहता है कि हम सुसाइड कर लेंगे, इस कॉन्ट्रैक्ट को एक्सेप्ट कर लो, तो आप कहोगे सर ये तो आईपीसी के द्वारा प्रोहिबिटेड नहीं है, कमिटिंग सुसाइड आईपीसी में ऑफेंस नहीं है, क्योंकि आप किसको, अ, पनिश करोगे। लेकिन लॉ समझाता है कि भाई ये बात सही है कि आईपीसी ने कमिटिंग सुसाइड को ऑफेंस नहीं बनाया क्योंकि वो इम्प्रैक्टिकल है, मरे हुए इंसान को कैसे सजा दोगे, लेकिन उसको ऑफेंस माना जाता है। तो जब आप कोर्शन की बात करते हो तो कोर्शन में threat to commit suicide is a offence that has been prohibited by IPC. इस बात को आपको ध्यान रखना है। अ, तो ये चीजें आपको कोर्शन के बारे में समझनी है। जब हम अनड्यू इन्फ्लुएंस की बात करते हैं सेक्शन 16 में, अब देखो सेक्शन 16 अनड्यू इन्फ्लुएंस। जब आप अनड्यू इन्फ्लुएंस की बात करते हो तो अनड्यू इन्फ्लुएंस में क्या बोलता है कि अगर कोई भी इंसान डोमिनेट द विल की पोजीशन में है, डोमिनेट द विल की पोजीशन में है और उस पोजीशन को यूज करता है, uses that position, uses that position to obtain, to obtain unfair advantage, unfair advantage, तो उसको कहा जाता है कि उसने अनड्यू इन्फ्लुएंस किया है। तो अनड्यू इन्फ्लुएंस का इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि कोई भी व्यक्ति डोमिनेट द विल की पोजीशन में होना चाहिए, सिर्फ पोजीशन ही जरूरी नहीं है, उसने उस पोजीशन का यूज किया होना चाहिए टू ऑब्टेन अनफेयर एडवांटेज। जब ये तीनों एसेंशियल्स फुलफिल होते हैं तभी अनड्यू इन्फ्लुएंस का कंसेप्ट बनता है। अब जब आप डोमिनेट द विल को देखोगे तो डोमिनेट द विल को समझाने के लिए इन्होंने कुछ प्रिजम्पशंस दिए हुए हैं। क्या दिया हुआ है? प्रिजम्पशंस दिए हुए हैं। There are some presumptions with reference to domination of the will. Presumption क्या है?
कि सामने वाले की कोई भी रियल और एपरेंट अथॉरिटी थी, रियल और एपरेंट अथॉरिटी थी। मास्टर सर्वेंट हो सकता है, कोई भी और डॉक्टर पेशेंट हो सकता है, एडवोकेट क्लाइंट हो सकता है। तो रियल और एपरेंट अथॉरिटी थी, या फिर कोई फिड्यूशरी रिलेशनशिप थी, यानी कि बेस्ड ऑन ट्रस्ट, या फिर सामने वाले की mental capacity, mental capacity affected थी। एक बार लिख लेता हूं फिर मैं समझाता हूं आपको। मेंटल कैपेसिटी जो थी वो इफेक्टेड थी। ये तीनों चीजें होती हैं तो हम प्रिजम्पशन करते हैं कि एक व्यक्ति डोमिनेट द विल की पोजीशन में था। इसके अलावा इसमें एक प्रिजम्पशन दिया गया है, अगर आप अपने केस में अनड्यू इन्फ्लुएंस प्लीड कर रहे हैं, अनड्यू इन्फ्लुएंस को प्रूव करना चाहते हैं, और आपने यह दिखा दिया कि व्यक्ति position to dominate the will में था, डोमिनेट द विल में था, position to dominate the will में था, और प्लस जो ट्रांजैक्शन है, ट्रांजैक्शन है वो अनकंसाइनेबल है। ये अभी मैं समझा रहा हूं, एक सेकंड रुकना बस। अनकंसाइनेबल है, लिख के नहीं लाने में थोड़ा ऊपर नीचे हो जाता है। तो बर्डन ऑफ प्रूफ जो है, बर्डन ऑफ प्रूफ जो है वो डोमिनेंट इंसान के ऊपर आता है, डोमिनेंट पर्सन के ऊपर आता है। अब इस कहानी को पूरा समझो, अब इस कहानी को पूरा समझो, एक मिनट में समझ में आ जाएगी, बिल्कुल डरना घबराना नहीं है। देखो लॉ यहां पे समझाता है कि जब आप अनड्यू इन्फ्लुएंस, मैं, मैं सब समझा रहा हूं, मैं सब समझा रहा हूं, देखो ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो। मैं आपको ये समझा रहा हूं कि अनड्यू इन्फ्लुएंस का कंसेप्ट क्या माँगता है कि अगर किसी भी ट्रांजैक्शन में, किसी भी कॉन्ट्रैक्ट में आपको ये चेक करना है कि सामने वाले के इंसान की जो कंसेंट थी वो फ्री नहीं थी क्योंकि उसकी कंसेंट अनड्यू इन्फ्लुएंस की वजह से थी, तो कोर्ट क्या चेक करेगा? कोर्ट चेक करेगा कि जिस व्यक्ति ने अनड्यू इन्फ्लुएंस से कंसेंट ली है वो व्यक्ति डोमिनेट द विल की पोजीशन में था, उसने उस पोजीशन को यूज किया है। देखो पोजीशन में कोई भी हो सकता है, ऐसा हो सकता है कि मास्टर सर्वेंट हूं, मेरे सर्वेंट को अपनी प्रॉपर्टी बेचनी थी, उसको अपनी प्रॉपर्टी बेचनी थी, मुझे प्रॉपर्टी खरीदनी थी, मैंने उससे खरीद ली। इसका जरूरी मतलब नहीं है कि मैंने अनड्यू इन्फ्लुएंस किया हो। तो क्या है कि डोमिनेट द विल की पोजीशन में मैं था, but I have to use that position to obtain unfair advantage. ये तीनों चीजें जब फुलफिल होती हैं, नहीं तो ऐसे तो कोई भी व्यक्ति जो डोमिनेट द विल की पोजीशन में है वो कभी किसी भी इंसान के साथ कॉन्ट्रैक्ट ही नहीं कर सकता जो उसके अंडर है। तो लॉ यहां समझाता है कि तीनों चीजें जरूरी हैं, डोमिनेट द विल होनी चाहिए, यूजेस दैट पोजीशन होनी चाहिए, टू ऑब्टेन अनफेयर एडवांटेज होना चाहिए। इसके साथ में सेक्शन नंबर 16 कहता है कि डोमिनेट द विल के प्रिजम्पशंस हैं, मतलब लॉ को अगर डिसाइड करना है, कोर्ट को डिसाइड करना है कि ये व्यक्ति डोमिनेट द विल की पोजीशन में था या नहीं, तो वो ये चेक करेगा क्या उसकी उसके ऊपर रियल या एपरेंट अथॉरिटी थी, क्या वो एक फिड्यूशियरी रिलेशनशिप, एक ट्रस्ट की रिलेशनशिप में थे, या फिर सामने वाले की मेंटल कैपेसिटी इफेक्टेड थी, वो बहुत ज्यादा बीमार था या सोच समझने की कैपेबिलिटी में नहीं था। अगर इनमें से कोई भी चीज आती है, कहने का मतलब आप समझो, अगर कोर्ट में केस होता है, मैं प्लीड कर रहा हूं कि मेरे साथ अनड्यू इन्फ्लुएंस हुआ है, तो आप क्या प्लीड करोगे, साहब नहीं किया है मैंने। मैं कोर्ट से क्या बोलूंगा, मैं कोर्ट से बोलूंगा सर ये डोमिनेट द विल की पोजीशन में थे, तो कोर्ट मुझसे पूछेगा कैसे प्रूव कर, तो मैं कह रहा हूं रियल और एपरेंट अथॉरिटी थी, या फिड्यूशरी रिलेशनशिप थी, या मेंटल कैपेसिटी इफेक्टेड थी। जब मैं इनके थ्रू प्रूव करूंगा तो डोमिनेट द विल प्रूव हो जाएगा। उसके बाद मुझे प्रूव करना पड़ेगा कि डोमिनेट द विल तो था, लेकिन इस पोजीशन को भी इन्होंने यूज किया और अनफेयर एडवांटेज लिया, इस वजह से अनड्यू इन्फ्लुएंस हुआ, इस वजह से मैं कॉन्ट्रैक्ट को वॉइड डिक्लेयर करवाना चाहता हूं। एक प्रिजम्पशन दिया हुआ है, एक एजम्पशन दिया हुआ है, प्रिजम्पशन दिया हुआ है। प्रिजम्पशन क्या कहता है कि अगर कोई भी व्यक्ति position to dominate the will में था plus the transaction is unconsignable, तो बर्डन ऑफ प्रूफ उस व्यक्ति पे होगा जो position to dominate the will था कि वो इस बात को डिस्प्रूव करे कि अनड्यू इन्फ्लुएंस नहीं था। इसका मतलब अगर मेरा सर्वेंट है, एक करोड़ की जमीन उसने दस लाख की मुझे बेच दी, तो लाख मैं कहूं कोर्ट से कि मैं भले ही डोमिनेट द विल में था बट इसको प्रूव करना पड़ेगा कि मैंने ये पोजीशन यूज की, तो लॉ कहता है ऐसा नहीं है। अगर ये बात किसी भी ट्रांजैक्शन में ये बात प्रूव हो जाती है कि आप डोमिनेट द विल की पोजीशन में थे plus the transaction looks unconsignable, transaction को देख के लगता है कि ये एक बराबरी का ट्रांजैक्शन नहीं है, तो court burden of proof shift कर देगा। इसका मतलब अगर मैंने सिंपल, अगर मेरा नौकर है, उसकी एक प्रॉपर्टी थी, एक करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी थी, मैंने एक करोड़ की खरीदी। अब अगर कल को वो कहता है कि मेरे साथ अनड्यू इन्फ्लुएंस हुआ था, तो उसको प्रूव करना पड़ेगा कि मैंने अपनी पोजीशन को मिसयूज किया टू गेन अनफेयर एडवांटेज, उसको प्रूव करना पड़ेगा। लेकिन अगर वो अपनी एक करोड़ की जमीन मुझे पांच लाख रुपए में बेच देता है और वो बाद में प्लीड करता है कि उसके साथ अनड्यू इन्फ्लुएंस हुआ था, तो कोर्ट में उसको बस ये प्रूव करना है कि Devashish sir dominate the will की पोजीशन में थे और हमारा जो ट्रांजैक्शन है वो अनकंसाइनेबल है। उसके आप बर्डन ऑफ प्रूफ मेरे ऊपर होगा to disprove the fact that I have not induced undue influence. ये हमारा लॉ है, ठीक है। नहीं नहीं कंप्लीट कराएंगे। सिक्सटीन हो गया, समझ में आ गया। चलो अब, अब एक बार आते हैं, अब एक बार आते हैं, अब let's do some important stuff. Mistake को एक बार पढ़ते हैं, ठीक है, एक बार मिस्टेक को पढ़ते हैं। सर आप से ही मिल सकते हैं केस लॉज। यार देखो मैं सारे केस लॉज हैं मेरे पास, कॉन्ट्रैक्ट के मेरे पास पचास साठ केस लॉज हैं जो मैंने खुद ही बनाए हुए हैं, तो अगर लगेगा तो एक और क्लास ले लेंगे, उसमें सब केस लॉज डिस्कस कर देंगे यार, कोई ऐसी दिक्कत नहीं।
मैं नोट्स वगैरह भेजने पे विश्वास नहीं रखता हूं, पीडीएफ इकट्ठा करते रहोगे बहुत सारी हो जाएंगी, ऑलरेडी हैं वो सब ऐसे ही रहेंगे, तो मैं जो पढ़ाता हूं उसी पे विश्वास रखता हूं, ठीक है। चलिए अब एक और कंसेप्ट को पढ़ते हैं। क्वेश्चन हो गया, अनड्यू इन्फ्लुएंस हो गया, फ्रॉड मिसरिप्रेजेंटेशन में भी अभी डिफरेंस देख लेंगे, बट उससे पहले एक बार मिस्टेक को देखते हैं। मिस्टेक एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसमें समझ में नहीं आता है, तो एक बार मिस्टेक को समझते हैं। नेक्स्ट टॉपिक जो हम देखने जा रहे हैं वो है मिस्टेक। फटाफट से समझिएगा मिस्टेक को, मिस्टेक को समझिए। मिस्टेक दो तरीके की होती है, मिस्टेक दो तरह की होती है, एक अपनी गलती एक सामने वाली की, ऐसा नहीं। मिस्टेक दो तरह की होती है, एक होती है मिस्टेक ऑफ फैक्ट और एक होती है मिस्टेक ऑफ लॉ। ये बहुत ही घिचपिच करके लिखा हुआ है आपके बेयर एक्ट में, लेकिन इस चार्ट के मदद से आपको मिस्टेक हमेशा पीटी मेंस इंटरव्यू के लिए हमेशा से क्लियर हो जाएगा, क्योंकि बात वही है, बस बेयर एक्ट में बहुत ज्यादा घुमा के लिखी हुई है। तो आप देखिएगा दो तरीके की मिस्टेक होती है, एक होती है मिस्टेक ऑफ फैक्ट और एक होता है mistake of law. Mistake of fact जो है वो आपका सेक्शन नंबर 20 और 22 में दी गई है, जबकि मिस्टेक ऑफ लॉ जो है वो आपकी सेक्शन 21 में दी गई है। मिस्टेक ऑफ फैक्ट अगेन दो तरीके की हो सकती है। मिस्टेक ऑफ फैक्ट दो तरीके की हो सकती है, जिसमें हम बोलते हैं एक होती है बाइलैटरल यानी कि दोनों की बाइलैटरल मिस्टेक, और एक होती है unilateral mistake. Unilateral mistake, bilateral mistake और यूनिलैटरल मिस्टेक, ये दो तरीके की जो मिस्टेक्स हैं ये हमारी मिस्टेक ऑफ फैक्ट में देखी जाती है। बाइलैटरल का मतलब होता है दोनों पार्टीज को पता नहीं था कि किस घोड़े की बात हो रही है, वो दोनों कहते हैं कि वो वो एक एक व्यक्ति सोच रहा है कि हम घोड़ा बेच रहे हैं, दूसरे को लग रहा है हम बकरी खरीद रहे हैं, दोनों ही को पता नहीं है, फैक्ट ही नहीं पता है एग्जैक्टली जिससे ट्रांजैक्शन हो रहा है। तो ये both parties are at fault या दो पार्टीज आर मिस्टेकन। तो अगर ऐसा कोई कॉन्ट्रैक्ट है जिसमें दोनों ही parties bilateral mistake of fact है, मतलब उनको फैक्ट की क्लैरिटी नहीं है, तो सेक्शन नंबर 20 इस बात को मेंशन करता है कि ऐसा कॉन्ट्रैक्ट जो होगा वो डिक्लेयर्ड टू बी वॉइड, ठीक है, ऐसा contract to be declared to be void, या आप कह सकते हो कि ये आ, क्या नाम है, दोनों ही पार्टीज के केस में वॉइड होगा। जबकि यूनिलैटरल मिस्टेक का मतलब होता है एक पार्टी की, एक पार्टी की मिस्टेक अगर है, पहले इस चार्ट को बना लो या मेरे को बना लेने दो तो आपको समझ में आ जाएगा। अगर बाय वन पार्टी ओनली है, वन पार्टी ओनली, एक को लगा कुछ और दूसरे को सही लग रहा है, तो that is not voidable, not voidable, ये दिया हुआ है सेक्शन 22 में और ये वैलिड है।
हजारों बार आपके सिर्फ यही एमसीक्यू बार बार पूछे जाते हैं कि भाई यूनिलैटरल मिस्टेक ऑफ फैक्ट है तो क्या होगा, वैलिड रहेगा, वॉइड रहेगा, वॉइड एब इनिशियो रहेगा। तो मेरा कहने का मतलब है इस चार्ट के माध्यम से आप हमेशा इसको सही कर सकते हो। अब आता है लॉ, मिस्टेक ऑफ लॉ। तो मिस्टेक ऑफ लॉ जो है वो फर्दर दो पार्ट में डिवाइडेड है। मिस्टेक ऑफ लॉ जो है वो फर्दर दो पार्ट्स में डिवाइडेड है। एक है mistake of Indian law, mistake of Indian law, और एक है mistake of foreign law, mistake of foreign law, mistake of foreign law. अगर हम इंडियन लॉ की बात करते हैं तो इंडियन लॉ में it is not voidable, not voidable इसका मतलब है इट इज वैलिड। यहीं से प्रिंसिपल आता है that ignorance of law is no excuse, ignorance of law is no excuse, ये यहीं से आता है, ये दिया हुआ है आपका सेक्शन नंबर 21 में। जब हम फॉरेन लॉ की बात करते हैं तो फॉरेन लॉ वापस से दो तरीके का हो सकता है। एक बार चार्ट बना लें तो फिर समझा देंगे, एक बार एक मिनट बस रुक जाओ। दो तरीके का होता है, बायलैटरल, बायलैटरल और यूनिलैटरल। तो इसमें, इसमें जो लिखा हुआ है कि same as mistake of fact, same as mistake of fact, इसका मतलब मिस्टेक ऑफ फैक्ट में जो प्रिंसिपल लग रहे हैं बायलैटरल और यूनिलैटरल में सेम फॉरेन लॉ में भी लगते हैं। तो बायलैटरल में ये वॉइड है और यूनिलैटरल में ये नॉट वॉइडेबल है, नॉट वॉइडेबल है, इसका मतलब वैलिड है। ये बात लिखी हुई है सेक्शन नंबर 21 में। नाउ अब ये आपका चार्ट पूरा हो गया। अब इसको जरा सा एक बार समझ लेते हैं तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। ठीक है, अब आपको समझ में आ जाएगा, देखिएगा ध्यान से। हाँ, एक बार देखिएगा, लॉ यहाँ पे समझाता है कि मिस्टेक दो तरीके की होती है, mistake of fact, mistake of law. Mistake of fact section 20 और 22 में डेल्ट है, मिस्टेक ऑफ लॉ सेक्शन 21 में। मिस्टेक ऑफ फैक्ट दो तरीके की हो सकती है, बायलैटरल यानी दोनों पार्टीज की म्यूचुअल मिस्टेक, या फिर यूनिलैटरल मिस्टेक एक पार्टी के द्वारा। बायलैटरल मिस्टेक होगी तो आप, आपका अग्रीमेंट जो होगा वॉइड डिक्लेयर हो जाएगा, जबकि यूनिलैटरल मिस्टेक होगी तो नॉट वॉइडेबल होगा यानी कि वैलिड होगा। ये हो गया फैक्ट का। जब हम लॉ की बात करते हैं मिस्टेक ऑफ लॉ की, तो मिस्टेक ऑफ लॉ दो तरह का हो सकता है, Indian law, foreign law. Indian law में कोई भी मिस्टेक है, चाहे यूनिलैटरल है चाहे बायलैटरल है, not voidable, valid. Ignorance of law is no excuse. तो लॉ की मिस्टेक को, इंडियन लॉ की मिस्टेक को किसी भी तरीके से वॉइड नहीं माना जाता है, वो वैलिड ही होती है, आपकी गलती आपको पता होना चाहिए था। फॉरेन लॉ की हम बात करेंगे तो फॉरेन लॉ में जो प्रिंसिपल लगते हैं वो मिस्टेक ऑफ फैक्ट के ही लगते हैं, यानी कि अगर, अगर mistake of foreign law bilateral है, दोनों पार्टीज पे है, तो वो वॉइड होगा, लेकिन अगर वो यूनिलैटरल है तो वैलिड होगा। ये चार्ट अगर आपको याद रहेगा तो आप किसी भी स्टेट में कोई भी एमसीक्यू या मेंस का आंसर भी लिख रहे हैं तो आपने यही सब बातें लिखनी है। ये क्या होता है, कैसे होता है, इस पर थोड़ा सा डिटेल पे चर्चा अभी नहीं पॉसिबल है, बट अगर आप ये भी समझ गए तो आपका पूरा काम हो जाएगा, आपका कोई भी आंसर गलत नहीं होगा, आपका कोई भी आंसर गलत नहीं होगा। ठीक है, अब नेक्स्ट टॉपिक जो हम पढ़ने जा रहे हैं इसके बाद वो है डिस्चार्ज ऑफ कॉन्ट्रैक्ट। अब यहाँ के बाद जो छोटे-छोटे सेक्शंस हैं वो आपको थोड़े देखने पड़ेंगे, वो सारे सेक्शंस तो मैं अभी नहीं बता रहा हूँ, मेरा आइडिया था कि बेयर एक्ट से एक बार डील कर लूँगा, लेकिन चलिए जितने महत्वपूर्ण चीजें हैं वो तो डिस्कस हो जाएँगी। तो नेक्स्ट है टॉपिक जो हम करने वाले हैं वो है discharge of contract. Discharge of contract ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, डिस्चार्ज ऑफ कॉन्ट्रैक्ट। इसका ये मतलब है कि अगर आपने कॉन्ट्रैक्ट की फॉर्मेशन वैलिड तरीके से की है, तो मैंने आपको बताया था कि पार्टीज के ऊपर ऑब्लिगेशन है कि वो अपने कॉन्ट्रैक्ट को परफॉर्म करेंगे। अगर वो नहीं करते हैं तो आपका कॉन्ट्रैक्ट ब्रीच में कॉन्स्टिट्यूट हो जाएगा और फिर आपको डैमेजेस देने पड़ेंगे। लेकिन अगर आपने अपने कॉन्ट्रैक्चुअल ऑब्लिगेशंस को कंप्लीटली फुलफिल कर लिया तो उस कंसेप्ट को हम डिस्चार्ज ऑफ कॉन्ट्रैक्ट कहते हैं। मतलब आपने अपने कॉन्ट्रैक्चुअल ऑब्लिगेशंस जो भी दोनों पार्टीज में निर्धारित थे वो आपने कंप्लीट कर दिए। तो डिस्चार्ज ऑफ कॉन्ट्रैक्ट के केस में अगर आप पढ़ोगे तो डिस्चार्ज कितनी तरीके से हो सकता है। तो सबसे पहला होता है बाय परफॉर्मेंस। बाय परफॉर्मेंस अगर आपने, अगर आपने किसी भी परिस्थिति में सिंपल सा चीज था, आपके और मेरे कोई भी कॉन्ट्रैक्ट था उसमें टर्म्स डिसाइडेड थे, हम दोनों ही ने, अब एक बार फ्रॉड मिसरिप्रेजेंटेशन में डिफरेंस बता लेंगे, ठीक है, ठीक है, अभी बता देंगे। बाय परफॉर्म वो छोटा सा पॉइंट है, मैं सोच रहा हूँ जो ज्यादा वो वाले हैं क्लैरिटी वाले वो बता दें, छोटे छोटे पॉइंट्स अभी और डिस्कस कर लेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं। अब डिस्चार्ज ऑफ कॉन्ट्रैक्ट किस किस तरीके से हो सकता है? बाय परफॉर्मेंस हो सकता है, मतलब आपके जो भी कॉन्ट्रैक्चुअल ऑब्लिगेशंस थे वो आपने पूरे कर लिए तो आपका कॉन्ट्रैक्ट क्या हो जाएगा, डिस्चार्ज हो जाएगा। तो ये पहला हो सकता है परफॉर्मेंस। दूसरा हो सकता है by agreement. By agreement, agreement जिसमें हम क्या कहते हैं, जिसमें नोवेशन, ऑल्टरेशन और रिसेशन की बात करते हैं हम, तो by agreement, by agreement parties खुद अग्री करती हैं कि उनका पिछला जो कॉन्ट्रैक्ट था वो खत्म हो जाएगा और वो एक नए कॉन्ट्रैक्ट में एंटर हो जाएँगे। तो इसका क्या मतलब होता है कि आपने पुराना कॉन्ट्रैक्ट जो था उसको डिस्चार्ज कर दिया। अभी समझाता हूं। इसके बाद आपका बाय अग्रीमेंट के बाद क्या आएगा, by by performance, by agreement, by supervening impossibility. By impossibility, अगर इम्पॉसिबिलिटी हो गई, इम्पॉसिबिलिटी टू परफॉर्म हो गया, कॉन्ट्रैक्ट परफॉर्म ही नहीं कर सकते हो। उसके अलावा डिस्चार्ज किससे होगा, डिस्चार्ज होगा ब्रीच से। किससे होगा, ब्रीच से। ब्रीच से भी आपका कॉन्ट्रैक्ट जो होता है वो डिस्चार्ज हो जाता है, ठीक है। और ऑपरेशन ऑफ लॉ भी एक चीज है, बट उसको डिटेल में नहीं पढ़ना है, डेथ ऑफ द पार्टीज वगैरह पे भी डिस्चार्ज होता है। तो ऑपरेशन ऑफ लॉ को अगर आप एक बार छोड़ भी दो तो ये मुख्य पाँच चीजें हैं जिससे आपका कोई भी जो कॉन्ट्रैक्ट है वो डिस्चार्ज हो जाएगा। चलिए आइए देखिए, Discharge of contract. तो डिस्चार्ज ऑफ कॉन्ट्रैक्ट कैसे कैसे हो सकता है? बाय परफॉर्मेंस। आपने अपने कॉन्ट्रैक्चुअल ऑब्लिगेशंस को फुलफिल कर दिया, that amounts to discharge. By agreement, आपने कोई नया अग्रीमेंट एंटर कर लिया, टर्म्स को चेंज कर दिया, कुछ भी चेंज कर दिया, तो आपका कॉन्ट्रैक्ट, पुराना कॉन्ट्रैक्ट जो होगा वो डिस्चार्ज हो जाएगा। इम्पॉसिबिलिटी, अगर इम्पॉसिबल टू परफॉर्म हो गया तो ओरिजिनल कॉन्ट्रैक्ट जो है वो डिस्चार्ज हो जाएगा। ब्रीच कर दी, अगर आपने अपने कॉन्ट्रैक्चुअल ऑब्लिगेशंस को फुलफिल नहीं किया, ब्रीच कॉन्स्टिट्यूट हो गई, तो भी कॉन्ट्रैक्ट डिस्चार्ज हो जाएगा। कॉन्ट्रैक्ट के डिस्चार्ज होने का मतलब यह है कि अब उस कॉन्ट्रैक्ट में लिखे हुई कॉन्ट्रैक्चुअल ऑब्लिगेशंस को आपको फुलफिल नहीं करना है। डिस्चार्ज का मतलब दोनों ही की जो भी लाइबिलिटीज थी एक कॉन्ट्रैक्ट के अंदर वो सारी खत्म हो गई हैं। That is meant by discharge. Discharge का मतलब है कि अब सामने वाली पार्टी किसी भी तरीके से दूसरी पार्टी से उसके कॉन्ट्रैक्चुअल ऑब्लिगेशंस का परफॉर्मेंस नहीं डिमांड कर सकती। अब आइए देखते हैं एक एक करके बाय परफॉर्मेंस। बाय परफॉर्मेंस को समझते हैं। अगर आप बाय परफॉर्मेंस को समझते हैं तो बाय परफॉर्मेंस में अगर आप देखेंगे तो कैसे कैसे हो सकता है। सेक्शन 37, सेक्शन 37 वो हमारा मेन सेक्शन है जो कहता है contract must be performed, contract must be performed, contract must be performed. ये कहता है कि अगर आपने कोई भी वैलिड कॉन्ट्रैक्ट को एंटर किया है तो आपको उस कॉन्ट्रैक्ट को परफॉर्म करना है, किसी और से करवाना है। यहीं पे असाइनमेंट का भी कंसेप्ट आता है, लेकिन लॉ समझाता है अगर आपने एक लीगली वैलिड कॉन्ट्रैक्ट में एंटर हुए तो आपको इसका परफॉर्मेंस करना है। 37। उसके बाद आता है सेक्शन नंबर 38। 38 बात करता है अटेम्प्टेड परफॉर्मेंस की। किसकी बात करता है? अटेम्प्टेड परफॉर्मेंस की। लॉ समझाना चाहता है कि अगर आप अपना कॉन्ट्रैक्ट परफॉर्म करना चाहते हो लेकिन सामने वाला व्यक्ति आपकी परफॉर्मेंस को एक्सेप्ट नहीं कर रहा है तो आप उससे जबरदस्ती गर्दन पकड़वा के तो परफॉर्मेंस नहीं करवा सकते। तो अगर आपने एक अटेम्प्टेड परफॉर्मेंस की है जो कि लॉ के द्वारा वैलिड है तो लॉ प्रिज्यूम करेगा कि आपने परफॉर्मेंस कर दी और आपकी साइड से कॉन्ट्रैक्ट डिस्चार्ज हो गया। लेकिन जब हम अटेम्प्टेड परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो उसकी अपनी रिक्वायरमेंट्स है कि आप इस तरह की अटेम्प्टेड परफॉर्मेंस नहीं करोगे कि सामने वाले को आपने एक्सेप्ट करने को बोला ही नहीं। आपने मेरे से बोला Devashish Sir आप मुझे एक हजार किलो गेहूँ डिलीवर करेंगे, मैंने कहा हाँ ठीक है। मैं रात को दो बजे आपकी दुकान पे पहुँच गया और मैंने कहा, आपको फोन किया कि भाई सामान उतरवा लो। आपने कहा भाई पागल हो गया, इतनी रात को कैसे हो सकता है, सुबह आए ना और सुबह मैं तुमसे सामान उतरवा लूँगा। मैं वापस चला गया और मैं कोर्ट में जाके कहता हूँ कि मैंने अटेम्प्टेड परफॉर्मेंस की थी, I tried to perform the part of the contract but the other party did not accept my performance. तो लॉ कहता है इसको हम अटेम्प्टेड परफॉर्मेंस नहीं मानेंगे, अटेम्प्टेड परफॉर्मेंस वैलिड होनी चाहिए, सही तरीके सही टाइम, सामने वाले के पास अपॉर्चुनिटी होनी चाहिए, उसको हम बोलते हैं अटेम्प्टेड परफॉर्मेंस। ठीक है, इसको हम बोलते हैं अटेम्प्टेड परफॉर्मेंस। उसके बाद सेक्शन 40 से 40 से 45 तक बताता है who must perform, who must perform. बहुत सारे प्रिंसिपल्स इसमें आते हैं छोटे छोटे, जैसे आपको अगर बताया गया है कब करना है, कौन करेगा, तो वो सारी चीजें हु मस्ट परफॉर्म में दी गई हैं, ठीक है। उसके बाद 46 टू 50 के जो प्रिंसिपल है, सेक्शन 46 टू 50 है, वो बताते हैं, वो बताते हैं time and place of performance. गया time and place of performance. ये आपको बताते हैं कि अगर मैंने आपसे परफॉर्मेंस का टाइम डिसाइड किया है तो उस टाइम पे ही परफॉर्मेंस होगी। मान लीजिए मैंने आपसे कहा था कि भाई मेरे को पटाखे चाहिए, ठीक है, अब पटाखे चाहिए, आ, मेरे को दुकान लगानी है, मैं शिवकाशी से पटाखे मंगवाता हूँ और उनको बोलता हूँ कि मुझे दिवाली में एक दुकान लगानी है, तो इसमें सिंपल सी बात है कि अगर वो दिवाली के पहले मुझे पटाखे नहीं भेजते तो यहाँ पे time essence of the contract था। यहाँ पे आपको ये भी समझना है कि हमारा कॉन्ट्रैक्ट का कोई वैल्यू नहीं रह गया। एक तो ये तरीका होता है। दूसरा एक और तरीका होता है कि अगर मैंने आपको बोला है कि भाई आप दिन में आना, 4 बजे आना, हमारी दुकान अलग जगह है बट हमारा जो गोडाउन है वो अलग जगह है, तो आप वहां पे आके अपनी सामान की डिलीवरी करिएगा। तो ये सारी चीजें टाइम एंड प्लेस से रिलेटेड होती हैं जो पार्टीज के बीच में डिसाइड होती हैं, और अगर वो उनके बीच में डिसाइड हुई है तो उस हिसाब से कॉन्ट्रैक्ट का डिस्चार्ज माना जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट अपन देखते हैं, वो है बाय अग्रीमेंट। जब हम बाय अग्रीमेंट की बात करते हैं, बाय अग्रीमेंट की हम बात करते हैं तो इसको नीचे कर लेते हैं। जब हम बाय अग्रीमेंट की बात करते हैं तो बाय अग्रीमेंट में हम देखते हैं या तो या तो बोथ पार्टीज के द्वारा हो सकता है, बोथ, ये बात समझना थोड़ा सा टेक्निकल है, बोथ पार्टीज के द्वारा हो सकता है या यूनिलैटरली मतलब सिंगल पार्टी के द्वारा हो सकता है। ध्यान से समझना जरा, अगर आपने किसी भी अग्रीमेंट से अपने कॉन्ट्रैक्ट को डिस्चार्ज करना है तो या तो दोनों पार्टीज की सहमति से हो सकता है या सिर्फ एक पार्टी की सहमति से भी पुराना कॉन्ट्रैक्ट डिस्चार्ज हो सकता है। इसमें नया कॉन्ट्रैक्ट डिस्चार्ज नहीं होता है, इसमें वो वाला कॉन्ट्रैक्ट जो पार्टीज ने पहले एंटर किया था वो डिस्चार्ज होता है। देखते हैं बोथ पार्टीज में क्या आता है। बोथ पार्टीज में आपकी तीन चीजें आती हैं जिसको हम बोलते हैं नोवेशन, नोवेशन, रिसेशन, रिसेशन और ऑल्टरेशन, और ऑल्टरेशन। इसका क्या मतलब होता है? नोवेशन मतलब होता है पूरा नया कॉन्ट्रैक्ट, रिसेशन मतलब होता है जो भी कॉन्ट्रैक्ट था उसको खत्म करना, ऑल्टरेशन मतलब किसी एक दो कंडीशन को चेंज करना। तो लॉ यहाँ पे ये समझाता है कि अगर आपने किसी भी कॉन्ट्रैक्ट में कोई भी चेंजेस किए, चाहे आपने नोवेशन किया हो, ऑल्टरेशन किया हो या रिसेशन किया हो, तो जो पुराना कॉन्ट्रैक्ट था जिसमें चेंजेस किए गए थे वो कॉन्ट्रैक्ट ऑटोमेटिकली खत्म हो जाता है, मतलब वो डिस्चार्ज हो जाता है, तो उसको परफॉर्म करने की आवश्यकता नहीं है।
जब हम बात करते हैं बाय वन पार्टी, ये तो आपका हो गया सेक्शन नंबर 62 में, सेक्शन नंबर 62 में ये सारी चीजें दी हुई हैं, ठीक है। अब आता है यूनिलैटरल, मान लीजिए सिंगल पार्टी के द्वारा। तो सिंगल पार्टी के द्वारा कैसे होता है आप इसको समझिएगा। जब हम पढ़ते हैं theory of accord and satisfaction को, हम देखते हैं कि कई बार ऐसा होता है कि कोई पार्टी जो होती है वो सामने वाले का जो भी परफॉर्मेंस होता है उसको डिस्पेंस कर देती है या रेमिट कर देती है, मना कर देती है या कम कर देती है। तो ये क्या प्रोसेस होता है कि आपका ओरिजिनल कॉन्ट्रैक्ट जो हो गया वो डिस्चार्ज हो गया। अभी मैं इलस्ट्रेशन से समझाता हूं। दूसरा होता है extend the time, extend the time, extend the time, अभी ये समझाता हूं आपको। और तीसरा आपका any other satisfaction, any other satisfaction, जिसको हम theory of accord and satisfaction भी बोलते हैं। सिंपल, आपने बहुत जगह देखा होगा, आपने बहुत जगह देखा होगा, मान लो मैंने बैंक से 1 करोड़ रुपए लोन लिया, अब 1 करोड़ रुपए का लोन लिया, मुझे 1 करोड़ रुपए पे करना था, लेकिन मेरे पास जो पैसे थे, मैं बैंकरप्ट हो गया था, मेरे पास पैसे नहीं थे या जो कुछ भी चीज था, तो अल्टीमेटली उससे क्या निकल गया, उससे क्या निकल गया कि भाई तुम 50 लाख ही दे दो, और उन्होंने कहा चलो हम इसको वन टाइम सेटलमेंट मान के 50 लाख मान लेते हैं। तो लॉ कहना चाहता है कि अब वो जो 1 करोड़ वाला कॉन्ट्रैक्ट था ना वो डिस्चार्ज हो गया। इसका मतलब जब आपने सामने वाले से कोई और, मतलब या तो उसका अमाउंट रेमिट कर दिया या उसको बोल दिया कोई बात नहीं, या फिर आपने टाइम एक्सटेंड कर दिया। मान लो 1 साल में मुझे आपके पैसे लौटाने थे, मेरे पास पैसे नहीं थे, तो मैंने आपको बोला सर 6 महीने का समय और दे दो। तो जब आपने 6 महीने का समय और दे दिया तो पुराना जो 1 साल वाला कॉन्ट्रैक्ट था वो डिस्चार्ज हो गया। मतलब अब आप कोर्ट में जाके ये नहीं बोल सकते कि 1 साल में इसको पैसे देने थे, इसने दिए नहीं। क्यों? क्योंकि आपने 6 महीने बढ़ा दिया था, तो वो वाला कॉन्ट्रैक्ट जो था वो खत्म हो गया। Theory of accord and satisfaction क्या हुआ, आपको मुझे 10,000 रुपए देने थे, आपने मुझे 10,000 रुपए नहीं दिए, मैं एक दिन घर गया, मैं कहा भाई मेरे पैसे दे दे, तुमने कहा नहीं देंगे, मैंने उठाया तुम्हारा कुत्ता, डॉगी, पप्पी जो भी है उसको लेके आ गया मैं, और ये लेके आ गया मतलब वॉयलेंटली नहीं, मैंने कहा तुम ये अपना डॉगी मुझे दे दो, आपने हाँ सर ले जाओ। तो मैंने क्या किया, उस 10,000 के बदले में ये अकॉर्ड एंड सेटिस्फैक्शन ले लिया। जब मैंने ये सेटिस्फैक्शन ले लिया तो जो ओरिजिनल कॉन्ट्रैक्ट था, अब मैं कोर्ट में जाके तुमसे 10,000 रुपए क्लेम नहीं कर सकता। तो वो जो 10,000 वाला कॉन्ट्रैक्ट था वो डिस्चार्ज हो गया, मतलब हमारे contractual obligation in that contract are no more existing. ठीक है, so that is, that is what it is. ठीक है, बाकी फिर इंपॉसिबिलिटी आ जाता है सेक्शन 56 में, सेक्शन 56 para 2 impossibility, section 56 para 2 initial और सब्सिक्वेंट इंपॉसिबिलिटी की बात करता है। यहां पे आपको पता है कि तीनों ही तरह की, की फिजिकल हो सकती है इंपॉसिबिलिटी, लीगल हो सकती है, प्रैक्टिकल हो सकती है। ठीक है, तो ये इंपॉसिबिलिटी है 56 पैरा 2 में। ठीक है, या फिर ब्रीच हुआ है तो ब्रीच के कॉन्सिक्वेंसेस में क्या होगा, सेक्शन नंबर 73 में डैमेजेस देने पड़ेंगे। आप किसी भी व्यक्ति ने अगर कॉन्ट्रैक्ट को ब्रीच कर दिया है तो लॉ कहता है कि आपके साइड से भी कॉन्ट्रैक्ट डिस्चार्ज है, मतलब अब आपको अपने किसी कॉन्ट्रैक्चुअल ऑब्लिगेशंस को फुलफिल करने की जरूरत नहीं है। मैंने आपसे कहा था मैं आपको पढ़ाऊंगा, आप मुझे पैसे दोगे, आपने फर्स्ट इंस्टॉलमेंट पे किया, एक महीने बाद मैंने क्लासेस लेना बंद कर दिया।
अगर मैंने क्लासेस लेना बंद कर दिया और आपने एक ही इंस्टॉलमेंट पे किया था तो अगला इंस्टॉलमेंट अगर आप नहीं देते हो तो आपके लिए वो डिस्चार्ज हो चुका है, मैं आपके अगेंस्ट केस नहीं डाल सकता कि भाई इनसे कहो पैसा दें। क्यों? क्योंकि मैंने ऑलरेडी ब्रीच किया है। तो जिस व्यक्ति ने ब्रीच किया है वो कल को जाके खुद नहीं क्लेम कर सकता कि he wants the performance of the contract. That is the simple logic, simple logic, ठीक है। ये हो गया आपका डिस्चार्ज। तो डिस्चार्ज में आपको ये सारी चीजें हैं जो समझनी है, ठीक है, ये सारी चीजें आपको समझनी है डिस्चार्ज में। डिस्चार्ज हो गया। देखो फ्रॉड और मिसरिप्रेजेंटेशन में इंटेंट का फर्क है। मेन चीज जो फ्रॉड और, अ, मिसरिप्रेजेंटेशन में है कि देखो fraud is a misrepresentation with a intent to deceive. तो जब भी आप फ्रॉड और मिसरिप्रेजेंटेशन को समझते हो तो मिसरिप्रेजेंटेशन में भी धोखा हुआ होता है, लेकिन मेलाइस नहीं होती है या इंटेंट टू डिसीव नहीं होती है। तो फ्रॉड और मिसरिप्रेजेंटेशन में मेन फर्क यही है एक लाइन का कि fraud is misrepresentation with the intent to deceive. अगर ये बात आप समझते हो तो फ्रॉड और मिसरिप्रेजेंटेशन का डिफरेंस आप कर सकते हो। कॉन्ट्रैक्ट जो वॉइडेबल हो जाएगा और other party can claim damages, ठीक है, लेकिन जब मिसरिप्रेजेंटेशन तो मिसरिप्रेजेंटेशन में डैमेजेस नहीं क्लेम कर सकते हो, ठीक है। बस इतनी सी बात आपको जो है वो ध्यान रखनी है इसमें। 63 में वो हो गया। अच्छा, और देखते हैं छोटे-छोटे कौन-कौन से सेक्शंस आपके लिए जो है वो इंपॉर्टेंट है या जिन पे बात की जा सकती है। अच्छा, पहले इंपॉसिबिलिटी की बात करते हैं। सेक्शन 56 जरा इंपॉसिबिलिटी के बारे में थोड़ा सा डिटेल में कर लेते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे, ठीक है। ये हो गया, अब आगे आओ सेक्शन 56। सेक्शन 56, थोड़ा सा चाय भी लिया जाए। सेक्शन 56 इंपॉसिबिलिटी की बात करता है। इंपॉसिबिलिटी की बात करता है। जब आप इंपॉसिबिलिटी की बात करते हो तो दो तरह की इंपॉसिबिलिटी होती है, एक इनिशियल होती है, एक सबसीक्वेंट होती है। At the formation of the contract हो सकती है या सबसीक्वेंट हो सकती है। टेलर वर्सेस कैडवेल का लैंडमार्क केस है जो, अ, जो बताता है कि फ्रस्ट्रेशन समझाता है, बट उसी से इंपॉसिबिलिटी का जो प्रोविजन है वो हमारे देश में भी लिया गया है। अगर आप पैरा 1 में देखोगे तो अग्रीमेंट जो होगा इम्पॉसिबल टू परफॉर्म वो वॉइड हो जाएगा, लेकिन पैरा 2 में कॉन्ट्रैक्ट बिकम्स वॉइड। तो इनिशियल इंपॉसिबिलिटी होगी तो अग्रीमेंट जो होगा वो वॉइड होगा, सबसीक्वेंट इंपॉसिबिलिटी के केस में जो कॉन्ट्रैक्ट होगा वो बिकम्स वॉइड होगा, बाद में वॉइड बनेगा, इनिशियली वो एक वैलिड कॉन्ट्रैक्ट था। ये बात आपको समझ में आता है। बेसिकली क्या क्या ग्राउंड्स हो सकते हैं वो समझ लो। Grounds of frustration, change of circumstances हो सकते हैं, non occurrence of contemplated events हो सकते हैं, डेथ और इनकैपेसिटी ऑफ द पार्टी हो सकता है, गवर्नमेंट इंटरवेंशन हो सकता है और इंटरवेंशन टू वॉर हो सकता है। जब हम इंपॉसिबिलिटी की बात करते हैं तो एक बात समझने की जरूरत है बेटा कि जब हम इंपॉसिबिलिटी की बात करते हैं तो टेलर वर्सेस कैडवेल हुआ, जो बहुत सारे और केसेस थे जिन्होंने ये समझाया कि कई बार जब एक व्यक्ति एक कॉन्ट्रैक्ट करता है तो कहीं ना कहीं वो इस बात को जानता है कि ऐसी परिस्थिति आ सकती है जब कॉन्ट्रैक्ट इम्पॉसिबल टू परफॉर्म हो, और अगर कोई भी व्यक्ति ऐसी परिस्थिति में होगा जहां पे कॉन्ट्रैक्ट इम्पॉसिबल टू परफॉर्म होगा तो वो सबकॉन्शियसली उस चीज के लिए प्रिपेयर्ड रहता है। तो ये जो कंसाइंस होती है इसको पकड़ के ही फ्रस्ट्रेशन का कंसेप्ट निकाला गया है। डिटेल में आप अगर उसको समझेंगे तो आपको समझ में आएगा, बट जनरली आपको ये बातें जो है इसके बारे में याद रखनी है, ठीक है। इसके बाद आपके चार तरीके या पांच तरीके के क्वाजी कॉन्ट्रैक्ट्स आते हैं। क्वाजी कॉन्ट्रैक्ट्स का क्या मतलब है? ऐसे कॉन्ट्रैक्ट्स जो जिनके सारे एसेंशियल्स कॉन्ट्रैक्ट के जैसे नहीं है, वो रिजेंबल करते हैं कॉन्ट्रैक्ट से, लेकिन उनको कैटेगोरिकली हम कॉन्ट्रैक्ट नहीं बोल सकते क्योंकि proposal, acceptance, promise, consideration, agreement, section 10 100% उन पे नहीं लग रहा होता है, लेकिन पब्लिक पॉलिसी ये डिमांड करती है या इक्विटी, जस्टिस और कंसाइंस इस बात का डिमांड करती है कि इनका भी एनफोर्समेंट होना चाहिए, उनको हम क्वाजी कॉन्ट्रैक्ट्स बोलते हैं। तो अगर आप क्वाजी कॉन्ट्रैक्ट्स की बात करते हैं, क्वाजी कॉन्ट्रैक्ट्स की बात करते हैं तो आप देखते हैं कौन-कौन सी चीजें क्वाजी कॉन्ट्रैक्ट में है। तो सेक्शन नंबर 68 ये कहता है supply of necessaries, supply of necessaries. इसमें सिंपल सा है, ऐसा व्यक्ति जो incapable to form a contract है, उसकी नेसेसिटी के लिए सामने वाले व्यक्ति ने बिना कॉन्ट्रैक्ट किए, क्योंकि उससे हो नहीं सकता, माइनर हो सकता है, अनसाउंड माइंड हो सकता है, ऐसे व्यक्ति को आपने कोई भी नेसेसरी से सप्लाई किया है तो लॉ कहता है कि भले ही वो व्यक्ति कॉम्पिटेंट टू कॉन्ट्रैक्ट नहीं था, लेकिन इक्विटी के आधार पे लॉ ये प्रिज्यूम करेगा कि जिस व्यक्ति ने उसको नेसेसरी से सप्लाई किया है उसको रीइंबर्समेंट मिलना चाहिए from the property of the minor और अनसाउंड पर्सन। ये है सेक्शन नंबर 68। सेक्शन नंबर 69, सेक्शन नंबर 69, payment by interested person, payment by interested person. इसमें क्या है बेटा, सिंपल सा लॉजिक है, इंटरेस्टेड पर्सन बहुत ही सिंपल। मैं रहता हूं, मेरा लैंडलॉर्ड बाहर है, उसने 2 महीने से बिजली का बिल नहीं जमा किया, मैं उसको बिजली का बिल देता हूं। मान लेते हैं मेरा बिजली का बिल मेरे रेंट में इंक्लूडेड था, उसने 2 महीने से बिजली का बिल नहीं दिया, बिजली वाले मेरे घर आए हुए हैं, बोलते हैं कि भाई बिजली का बिल पे करो वरना बिजली काट देंगे। मैं यहाँ रहता हूँ, वो मुंबई में रहता है, फोन नहीं उठा रहा है या जो कुछ भी है, तो अब मेरी मजबूरी है कि मैं पे कर दूं पैसा, वरना मेरे घर की लाइट चली जाएगी, मुझे अंधेरे में रहना पड़ेगा, और वो पैसा ड्यू भी था। तो ऐसी परिस्थिति में मैंने अगर पैसा पे कर दिया तो मेरे पास राइट है कि मैं उससे क्लेम कर सकता हूं कि भाई मुझे मेरा पैसा लौटा, क्योंकि यहां पे I was at disadvantage, I was at disadvantage. तीसरा है सेक्शन नंबर 70। सेक्शन नंबर 70 कहता है liability to pay For non gratuitous act. अगर मैं आपके साथ कोई भी ऐसा एक्ट करता हूं जो कि लॉफुल है, जो कि मैं ग्रेचुअसली करना नहीं चाहता था, गलती से हो गया और आप उसका बेनिफिट उठा लेते हो, तो लॉ कहता है कि आपको उसको रिइंबर्स करना पड़ेगा। एक जोमैटो वाला खाना लेके आता है डिलीवर करने किसी के घर पे, मिस्टेकनली वो किसी और फ्लैट के बाहर खाना रख के चला जाता है और आप फ्लैट खोलते हो अपना, देखते हो खाना रखा है, पिज्जा रखा है, बढ़िया, आप उसको खाते हो, तो लॉ कहता है आपको पैसा पे करना पड़ सकता है क्योंकि उस व्यक्ति ने ग्रेचुअसली आपको नहीं दिया था और आपने उसका बेनिफिट इंजॉय किया। आप उसको इंजॉय नहीं करते, बाहर रखा रहने देते या उसको यूज नहीं करते तो आप उसको वापस कर सकते थे, लेकिन अगर आपने उसको इंजॉय कर लिया है, in that case you will be bound to pay. ठीक है, 71 फाइंडर ऑफ गुड्स। अगर कोई भी फाउंडर ऑफ गुड्स है, सेक्शन 71 क्या कहता है, अगर कोई भी व्यक्ति फाउंडर ऑफ गुड्स है तो उसकी सेम रिस्पॉन्सिबिलिटी है एज अ बेली। 151 में बेली की तरह उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उसको टेक केयर करना है, उसको रिइंबर्समेंट मिलेगा। ठीक है, और 72 मिस्टेक ऑफ क्वेश्चन में कोई भी चीज दी गई है तो उसको लौटाई जाएगी, उसका रेस्टिट्यूशन होगा, ये बात कहता है 72 मिस्टेक और क्वेश्चन। ठीक है, ये हो गए आपके क्वाजी कॉन्ट्रैक्ट। क्वाजी कॉन्ट्रैक्ट के बाद जो एक और इंपॉर्टेंट चीज आती है वो है आपकी the principle of damages. The principle of damages. अब आपको ये समझना है कि कोई भी पार्टी, कोई भी पार्टी जब कोई भी ब्रीच करती है, ब्रीच करती है तो लॉ क्या कहता है? लॉ कहता है कि हमें जिस व्यक्ति के साथ गलत हुआ है, ठीक है, उसको, उसको देखो, रेसिप्रोकल प्रोमिसेस मतलब मैंने आपको कोई प्रॉमिस किया, उसके बदले में आपने मुझे कोई प्रॉमिस किया, that is known as reciprocal. मैं आपको पढ़ाने का वादा कर रहा हूं, आप मुझे फीस देने का वादा कर रहे हो, तो these are the reciprocal promises जो हर एक कॉन्ट्रैक्ट में एग्जिस्ट करते हैं। मेरी बात ध्यान से सुनना, अगर किसी भी लॉ का ये प्रिजम्पशन है कि अगर कोई कॉन्ट्रैक्ट वैलिडली फॉर्म हुआ है तो उसको परफॉर्म किया जाना चाहिए। अगर पार्टी ने उसको परफॉर्म नहीं किया है, अगर पार्टी ने उसको परफॉर्म नहीं किया है तो लॉ सेज कि in that case the person जिसका नुकसान हुआ है, जिसके साथ ब्रीच हुई है, he has to be restored to the original position as if the contract was performed. इसका यह मतलब है कि लॉ ये कहता है कि अगर आपने कोई लीगली वैलिड कॉन्ट्रैक्ट में एंटर किया है तो इसमें ये जरूरी है कि आपने अपना कॉन्ट्रैक्ट का परफॉर्मेंस किया। अगर आपने परफॉर्मेंस नहीं किया तो लॉ की ये जिम्मेदारी है कि अल्टीमेटली आपने जितन, आपका अगर कॉन्ट्रैक्ट परफॉर्म हो जाता तो आपको क्या बेनिफिट मिलते हैं, ये बेनिफिट आपको दिलाए जाए। इसी से डैमेजेस का कंसेप्ट आता है। डैमेज का मतलब होता है एक्चुअल इंजरी, डैमेजेस का मतलब होता है the monetary compensation awarded by the court. ठीक है, दो तरह के डैमेजेस होते हैं, लिक्विडेटेड और अनलिक्विडेटेड। लिक्विडेटेड डैमेजेस का मतलब होता है प्री डिफाइंड डैमेजेस। अगर पार्टीज ने अपने कॉन्ट्रैक्ट में पहले से ही लिख रखा है कि हम इतना सम देंगे तो वो लिक्विडेटेड डैमेज कहलाता है। इंडिया में लॉ ये है कि अगर कोई भी स्टिपुलेटेड अमाउंट है जो कि लिक्विडेटेड डैमेजेस की तरह लिखा हुआ है तो कोर्ट उससे ज्यादा डैमेजेस अवार्ड नहीं कर सकता, बट उससे कम करने की उनके पास पावर होती है। अनलिक्विडेटेड डैमेजेस के केस में सिंपल सी बात होती है कि अनलिक्विडेटेड का मतलब है जो पहले से प्री डिसाइडेड नहीं है। अब डैमेज किस लिए दिए जाते हैं ये आपको समझ में आ गया। एनी लॉस दैट कुछ naturally arose from the course of thing and the parties knew that it would result in breach. तो तीन एसेंशियल्स हैं जब डैमेजेस को डिसाइड किया जाता है। दो केसेस हैं हमारे पास, एक दो क्या बल्कि तीन है। पहला तो लैंडमार्क केस है हैडले वर्सेस बैक्सेंडेल का, हैडले वर्सेस बैक्सेंडेल का लैंडमार्क केस है जो आपको समझाता है द प्रिंसिपल ऑफ डैमेजेस को। उसके बाद इंडिया में जो केस आया था बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, ए के एस जमाल वर्सेस मुल्ला दाऊद। मुल्ला दाऊद ये जो केस है ये इंडिया में, इंडिया में आपके डैमेजेस के लॉ को समझाता है। तो यहाँ पे ये बोलते हैं कि जब भी कोर्ट को किसी भी पार्टी को डैमेज अवार्ड करना है तो उन्हें क्या चीज चेक करनी है, उन्हें इस बात के बारे में चेक करना है कि भाई सामने वाले को कोई लॉस हुआ है, जो भी लॉस हुआ था वो naturally arose from the course of things. यहां पे कंसेप्ट आता है रिमोटनेस ऑफ डैमेज का। रिमोटनेस ऑफ डैमेज सिंपल भाषा में यह होता है कि जब भी कोई व्यक्ति ब्रीच करता है तो उसको स्पेकुलेटेड होता है कि उसके ब्रीच की वजह से सामने वाले को कितना नुकसान होगा। अगर मैंने आपको बोला कि आप मुझसे 100 किलो पनीर डेली लेते हो, आपका रेस्टोरेंट चलता है, एक दिन मैं आपको पनीर डिलीवर नहीं कर पाया, इन दैट केस क्या होगा, मैक्सिमम अगर मैं आपको 50 रुपए किलो देता था तो आप बाहर से खरीदोगे 55 रुपए 60 रुपए किलो में आप कर लोगे, लेकिन आपका होटल ही बंद हो जाएगा। ये मैंने नहीं सोचा था मेरी ब्रीच से। What I am trying to tell you here is कि जब भी ब्रीच के केस में डैमेजेस की बात आती है तो कोर्ट हमेशा पार्टीज के शूज में जाके इस बात को समझने की कोशिश करते हैं कि पार्टीज ने कितना नुकसान एंटिसिपेट किया था और उसके आधार पर डैमेजेस दिए जाते हैं। डैमेजेस का प्रिंसिपल हमारे देश में जो भी है वो भी इसलिए बनाया गया कि जो भी व्यक्ति जिसके साथ जिसके जिसका डैमेज हुआ है, जिसकी इंजरी हुई है, जिसके साथ गलत हुआ है, उसको रिस्टोर किया जाए ओरिजिनल पोजीशन में as if the contract was perform. यहां पे हमारा डैमेजेस का ऑब्जेक्टिव पनिश करना नहीं है कि सामने वाले को ऐसे एग्जॉर्बिटेंट डैमेजेस अवॉर्ड कर दिए जाए कि वो रिकवर ही ना कर पाए। कई बार देश में पॉलिसी बनाने के लिए, समझाने के लिए, दूसरों को सबक देने के लिए हायर डैमेजेस पे किए जाते हैं, बट जनरली जो लॉ ऑफ डैमेजेस है वो इसी बात को कहता है।
तो यहाँ पे ये चीज हो गई आपकी अनलिक्विडेटेड डैमेजेस में। अब एक और चीज अनलिक्विडेटेड डैमेज में क्या आपको समझनी है, वो ये है कि जब भी लॉ बनता है तो दोनों साइड से बनता है। एक तरफ तो ठीक है, जिस भी व्यक्ति ने गलती करी उसने एंटिसिपेट किया था कितना लॉस होगा, सामने वाले को लॉस हुआ उसको डैमेज देने पड़ेंगे। लेकिन एक और चीज होती है कि जिस व्यक्ति के साथ ब्रीच हुआ है उसकी duty to mitigate the loss थी। इसका यह मतलब है कि सामने वाले की भी जिम्मेदारी थी कि ब्रीच तो हुआ है लेकिन वो अपने लॉस को बढ़ने से रोक सकता है, ठीक है। तो ये जो चीज मिटिगेट द लॉस होता है ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो पार्टीज को प्रूव करना होता है in order to decide the damages, ठीक है। तो damages are compensatory in nature, they are not for the purpose of punishing the defendant in any case. Nominal damages दिए जाते हैं जहां पे आपका राइट तो वॉयलेट हुआ है लेकिन आपको कोई इंजरी नहीं हुई है, ठीक है। बाकी सब जगह सारे डैमेजेस जो है वो दिए जाते हैं। तो ये मोर और लेस, ओ गॉड, ये मोर और less the entire principles of contract act है। दो चार चीज़ें शायद रह गई होंगी, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, पर मैंने कोशिश की दो घंटे की क्लास में जो मैक्सिमम हो सकता था वो पढ़ाया, ठीक है। आ, आशा करता हूँ, उम्मीद करता हूँ आपको Indian Contract Act समझ में आया होगा। मैं इसकी पीडीएफ वगैरह आपको कल तक भेज पाऊँगा, ठीक है, क्योंकि ये कभी-कभी आता है सही से, कभी-कभी नहीं आता है, तो मैं इसको देखता हूँ। आप मेरा टेलीग्राम हैंडल ज्वाइन कर सकते हो, मैं आपको दिखाता हूँ टेलीग्राम पे मेरा हैंडल क्या है, तो उसको आप ज्वाइन कर सकते हो, आप ज्वाइन करना चाहो तो। Testbook में दो बैचेस हैं बेसिकली अभी जो चल रहे हैं वो आप देख सकते हो। एक तो हमारा फाउंडेशन बैच है और दूसरा एमपी के लिए मेंस बैच अपन ने स्टार्ट कर दिया है, और हरियाणा का भी बैच चल रहा है, तो आप उसको देख सकते हो अगर आप उसमें जो है पार्ट होना चाहते हो। कहाँ चला गया मैं, ये गया, देखो ये है अपना चैनल देवाशीष पांडे ऑफिशियल। ये मेरी सूट के साथ फोटो लगी हुई है, चार हज़ार पाँच सौ तिरालीस मेंबर्स हैं। अगर आप टेलीग्राम पे जाओगे Devashish Pandey for judiciary, F O R judiciary, Devashish Pandey for judiciary, ये पूरा टाइप करना। एक मेरे पुराने चैनल, पुराने इंस्टीट्यूशन का ग्रुप है, उसमें ज़्यादा मेंबर्स हैं लेकिन वो बंद हो चुका है, तो वो वाला ग्रुप मत ज्वाइन करना। ये एक एक्टिव ग्रुप है जिसमें आपको डेली के क्वेश्चंस मिलते हैं, सब कुछ मिलता है, सारी चीज़ें हैं, क्लासेस के बारे में आ जाता है, सब कुछ आ जाता है, क्वेश्चंस आते हैं, आपको आंसर करने होते हैं डेली डेली बेसिस पे। अच्छा है, तो मतलब कहने का मतलब जो भी इंटरेक्टिव चीज़ें हैं वो इस पे होती रहती हैं, तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हो, देवाशीष पांडे फॉर Judiciary. जो भी चीज़ें हैं वो हम यहाँ पे दे देंगे, ठीक है। देखो ये सब वीडियो वीडियो सब आते रहते हैं, ठीक है, तो आपको सारी जानकारी मिलती रहेगी। ज़रूर बताइएगा कैसा लगा आप लोग को, ठीक है। तो बताइएगा कि सब कुछ कैसा था, कितना अच्छा लगा, कितना नहीं। और जो Testbook वाला है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो जैसे आप Testbook में गए तो यहाँ हमेशा सुपर कोचिंग में आपने जाना है। जब आप सुपर कोचिंग में जाओगे और अपना गोल डिसाइड करोगे तो हम दिखाते हैं आपको।
Judiciary, judiciary foundation batch है। मेरा कोड याद रखना डी एल सी। अगर किसी को भी सब्सक्रिप्शन लेना है तो मेरा कोड यूज कर सकता है डी एल सी। ये कोड यूज करने से आपको मेजॉरिटी डिस्काउंट मिल जाएगा। एमपी की मेंस की टेस्ट सीरीज है, ये भी चालू हो गई है। हरियाणा का बैच चल रहा है और MP Judiciary का ये कौन सा है, प्रीलिम्स प्लस मेंस बैच था जिसमें आंसर राइटिंग, एवोल्यूशन और सारी चीज़ें हो रही हैं। तो ये चार बैचेस हैं जो अभी चल रहे हैं। इसमें से किसी में भी आप जाके जो आप जैसे पढ़ना चाहो वैसे जा सकते हो। जब आप एनरोल नाउ करते हो फ़ोन नंबर मांग लेगा, फ़ोन नंबर तो अभी नहीं डालेंगे हम, लेकिन आप इसमें कर सकते हो, ठीक है। So that is the basic agenda, इसको आप करिएगा, ठीक है। अगर आपको अच्छा लगा सेकंड पार्ट में हम केस लॉस कर सकते हैं नेक्स्ट संडे को, अगर आप चाहें तो। अगर आप लोग के अच्छे कमेंट्स आए, व्यूज़ आए, तो नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट संडे को सारे केस लॉस कर सकते हैं। और उसके बाद अगर समय मिला तो नेक्स्ट संडे को एजेंसी बेलमेंट प्लेज और इंडेमनिटी गारंटी भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इतना था। नेक्स्ट संडे को प्लान करते हैं सेम टाइम चार बजे। That's all for the day. Thank you so much everyone, it was really nice having all of you and मज़ा आ गया आप लोग से बात करके, पढ़ा के। बात के कंसेप्ट बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं हुए होंगे, लेकिन पॉसिबल भी नहीं था, बट मैंने जितना समझ आ सका आपको समझाया। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। आपके कमेंट्स का वेट करूँगा, आपकी विशेष का वेट करूँगा। Thank you so much everyone, have a great day, have a great Sunday, bye bye, take care and जय हिंद।